हेलो बच्चों, गुड इवनिंग एवरीवन, कैसे हो सब लोग? सो, सबसे पहले तो मैरी क्रिसमस, मैरी क्रिसमस। अरे बहुत अच्छा लग रहा है यार ये तो, है ना, काफ़ी अच्छा सजाया हुआ है मैंने तो। तुमने कैसा अपना घर पे सजाया कुछ ऐसा? चलो, तो मेन थिंग है कि हमें जो सजाना है आज, जिसको डेकोरेट करना है वो अपना ये डेकोरेट करना है मेन, क्योंकि we are preparing for NEET examination, right? Yes. So हमें NEET की preparation करनी है और हम NEET की preparation कर भी रहे हैं। I think मैं लाइव आ चुका हूं, वंडरफुल। चलो, तो तुम मुझे जो भी आज क्वेरीज होंगी, क्योंकि आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट जाने वाला है बच्चों, तो I really want कि हर वो बच्चा जो Unacademy पर है, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इस सेशन को देखो, समझो और एनालाइज करें कि क्या पॉसिबिलिटीज़ होती हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को सॉल्व करने की। तो सबसे पहले तो मुझे बच्चों बता दो, मेरी वॉइस क्लियर है? फर्स्ट थिंग, लाइव तो मैं आ गया, मेरी वॉइस भी ठीक आ रही है? यस, सूरज है, सीदरा है, साहिब है, कुछ कुछ बच्चे आ भी चुके हैं। सो गुड इवनिंग एवरीवन एक बार फिर से, और यस अगेन मैरी क्रिसमस। आज का जो टॉपिक है बच्चों हमारा, ये टॉपिक एक ऐसा टॉपिक है जिसमें बच्चे हर बार लाइक uh, हम क्या करते हैं ना, हम अपनी पढ़ाई करते हैं, पढ़ाई करने के साथ साथ में हम लोग ये भूल जाते हैं कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस कर लेते हो तो एवरी ईयर लाइक चार से पांच क्वेश्चंस बड़े प्यार से रिपीट हो जाते हैं। और किसी बच्चे ने previous year questions कर लिया अगर अगर तो मुझे नहीं लगता कि उसके, है ना, लाइक ये जो पांच सात क्वेश्चंस हैं ये तो मिनिमम हैं, इससे ज़्यादा भी आ सकते हैं, इससे ज़्यादा भी आ सकते हैं। तो पॉसिबिलिटीज़ कैसे बनाएंगे? जब भी अपनी तैयारी करते हैं, चाहे वो board है चाहे वो NEET है, जबकि मैं आज कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू तुमको हर वो चीज़ बताऊंगा जो आपके NEET exam में बार बार रिपीट होती है। और ऐसे बहुत से इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस भी आते हैं जो आपको लगता है अरे ये तो as it is data wise questions पूछ लिए गए। तो ये पॉसिबिलिटीज आज हम देखेंगे और I am hoping तुमको अच्छा लगेगा ये सेशन। रीजन कि यार पढ़ाई तो सब लोग करते हैं, हार्डवर्क भी सब कर रहे हैं, स्मार्ट वर्क तो कोई नहीं कर रहा। तो हमें दो काम करने हैं। पहली चीज़ बायोलॉजी में, स्पेशली आज का सेशन बायोलॉजी के लिए है ना, मैं बायोलॉजी को पढ़ाता हूं आपको, है ना, मेरा नाम सबको पता ही है सारे बच्चों को। यस, तो yes, my name is Anurag Tiwari, आपको Unacademy पर बायोलॉजी पढ़ाता हूं। और साथ साथ में आ, लाइक कुछ यहाँ पर मेरे लिए, मेरे बारे में कुछ कुछ चीज़ें हैं जो बच्चे मुझे जानते हैं, वंडरफुल। अदरवाइज क्विक फॉर्म में, है ना, लास्ट सेवन ईयर से आप जैसे बेहतरीन बच्चों को पढ़ा रहा हूँ और कुछ बेहतरीन रिजल्ट्स प्रोड्यूस किए हैं, इंक्लूडिंग बच्चे मौलाना आज़ाद में, है ना, इंक्लूडिंग बच्चे वर्धमान महावीर में, तो 682 के बच्चे, 662 के बच्चे, ऐसे बहुत से बच्चे, 654 का बच्चा, फिफ्टी लाइक 655 के बच्चे भी हैं। तो पॉसिबिलिटीज़ आपके पास बहुत सी हैं, है ना। इस बार का जो हाईएस्ट रैंकर स्टूडेंट है 682 आस्था। तो पॉसिबिलिटीज़ तुमको देखनी है कि वो पॉसिबिलिटीज़ कैसे हैं। तो मेरा जो तरीका है पढ़ाने का, वो तरीका क्या है, पूरी एनसीईआरटी को निचोड़ता हूं अपने अपने तरीके से। मेरी एनसीईआरटी सारांश सीरीज है, सबको पता है। ऑटोमेटिकली बच्चे उसमें अच्छा कर रहे हैं, बच्चों को पसंद आती हैं चीज़ें, बच्चे सिस्टमेटिक उसको सॉल्व करते हैं, एनसीईआरटी के लाइन टू लाइन सॉल्व करते हैं। ncert workbook series है। और yes, the best thing is, इस ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर से, ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर से मैं तुम लोगों को प्रॉपर, है ना, एक पूरे फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पूरी टीम हमारी इसी चैनल पर आपको यूट्यूब पर पढ़ाएगी, ट्वेल्थ और देन इलेवेंथ, है ना। तो हम लोगों ने संभव सीरीज नाम रखा हुआ है। नाम रखने में मेन चीज़ ये है कि आपको एक चीज़ें आइडेंटिफाई हो जाती हैं कि हाँ उस क्लास में चल रहा है। तो ट्वेंटी एट से हम लोग इस चीज़ को स्टार्ट कर रहे हैं और इसके बारे में भी मैं डिस्कस करूंगा नौ बजे आप लोगों से। फिलहाल अभी इसके बारे में बात करेंगे। आ, इस बात को समझना, पढ़ाई तो एक हार्डवर्क है, लेकिन बहुत कम लोगों को पता है कि पढ़ाई एक स्मार्ट वर्क भी है। और स्मार्ट वर्क के लिए आज मैं तुम्हारे सामने दोबारा से हूं, क्योंकि वो स्मार्ट वर्क कैसे होता है अगर तुम थोड़ा सा आइडिया ले लोगे तो पॉसिबिलिटीज सडन चेंज हो जाएंगी बच्चों, पॉसिबिलिटीज सडन चेंज हो जाएंगी। हर वो पीडीएफ जो मैं तुम लोगों को पढ़ाता हूं, जो भी लिखाता हूं, वो इस टेलीग्राम चैनल पर तुमको मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का नाम है Unacademy NEET Pro. Description box में नीचे दे रखा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बच्चों चीज़ें ऑटोमेटिकली दे रखी हैं। जो बच्चे पढ़ाई तो कर रहे हैं बट पढ़ाई के साथ में उनका शेड्यूल नहीं बन पा रहा है, यूट्यूब पर आए, आते ही दस मिनट क्लास देखी, तभी देखा कि कुछ सजेशन में गाने आ रहे हैं, गाने देखने शुरू कर दिए। चैट चल रही है, अजीब अजीब सी बातें चल रही हैं, कुछ तो ऐसी बातें होती हैं जो हमने तुमने नॉर्मल अपने लैंग्वेज में हम बोलते भी नहीं हैं, ऐसी भी बातें चलती हैं। उससे आपका सिर्फ डाइवर्जन होता है। कोई आपको पर्टिकुलरली कमेंट करता है तो वो बड़ी अजीब सी चीज़ें रहती हैं। बिकॉज मैं दोबारा बोल रहा हूं बच्चों, यूट्यूब एक एजुकेशनल प्लेटफॉर्म नहीं है, बट Unacademy का जो लर्निंग ऐप है वो एक एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है और उसी प्लेटफॉर्म पर हम प्लस की पढ़ाई करवाते हैं बच्चों की, from the A to last Z, her subject physics chemistry biology सब कुछ पढ़ाते हैं बच्चों को प्लस पर। बिल्कुल नए नए बैचेस स्टार्ट हुए हैं, जैसे अभी पहल बैच स्टार्ट हुआ है, एक संभव बैच स्टार्ट हुआ है, एक अल्फा अचीवर बैच कुछ दिन पहले स्टार्ट हुआ था। Unacademy एक पूल है, बहुत से एजुकेटर्स का पूल है और बेहतरीन एजुकेटर जो कोटा में पढ़ा चुके हैं, जो दिल्ली में पढ़ा चुके हैं, जो हैदराबाद में पढ़ा चुके हैं, अलग अलग जगहों के बेहतरीन टीचर आज Unacademy पर जुड़े हैं, इंक्लूडिंग मी, इंक्लूडिंग मी। और वो टीचर अपने अपने ग्रुप के साथ में लाइक तीन टीचर, चार टीचर ऐसे करके एक बैच उन्होंने लॉन्च कर दिया। सिस्टम को समझो। और अगर देखो, जब आप Unacademy का Subscription लेते हो तो वो सारे टीचर आपके लिए अनलॉक हो जाते हैं। फायदे क्या-क्या होते हैं? आपको क्लासेस डेली मिलती हैं बच्चों, आपको डेली क्लासेस मिलती हैं। फायदा इससे क्या हुआ? डेली क्लासेस, इनफैक्ट आज भी मेरी प्लस की क्लास थी मॉर्निंग में सेवन थर्टी टू एट थर्टी। दिवाली के दिन भी मॉर्निंग में मैंने eight seven thirty to eight thirty बच्चों की क्लास ली विदाउट एनी गैप।
तो जब रेगुलरिटी होती है तो रिजल्ट आता है, ये बात समझते हो ना। जब रेगुलरिटी होती है बच्चों तो ऑटोमेटिकली रिजल्ट की पॉसिबिलिटीज बढ़ जाती हैं। तो ये क्लासेस डेली होती हैं और ये लाइव क्लासेस है, this is not recorded lecture, first thing. और इस बात को भी तुमको समझना होगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट। यहां पर तुम अपने डाउट पूछ सकते हो, है ना, यहां पोलिंग के थ्रू अपने आप अपने आंसर्स मांग सकते हो टीचर से, है ना। प्लस ये इस तरह से तुम्हारी प्रिपरेशन चल रही है, साथ साथ में लाइव टेस्टिंग है। और ये सब कुछ जैसे तीन लेक्चर्स हुए, उसके बाद एक प्रॉपर डाउट सेशन अलग से होगा, उस दिन पढ़ाई नहीं होती, उस दिन सिर्फ डाउट होते हैं। तो पॉसिबिलिटीज समझ रहे हो ना, ये पॉसिबिलिटीज कैसे बनेंगे जब आप प्लस पर आते हो। एक बार Subscription लेते हो तो तुम्हारे अनलिमिटेड एसेस की पॉसिबिलिटीज बढ़ जाती हैं, बन जाती हैं अनलिमिटेड एसेस। सबसे अच्छी चीज, कोई जरूरी नहीं कि आप लाइव क्लास देखो। सपोज आप कहीं बिजी हो गए, लाइव लो तो सबसे अच्छा है, लेकिन बिजी हो गए तो आप उसका बाद में रिकॉर्डेड लेक्चर देख सकते हो। सबसे अच्छी चीज, और एक बात और बता रहा हूं, रिकॉर्डेड लेक्चर का बच्चों फायदा यह होता है, कभी रिवीजन करना हुआ मुझे, है ना, रिवीजन करना हुआ तो वो सिस्टम आपको प्रॉपर मिल जाता है। तो ये पॉसिबिलिटीज आपको रिकॉर्डेड लेक्चर्स में भी मिल जाती हैं। तो ये आपके प्लस के बेनिफिट्स हैं कि आप पूरा आपका पूरा, फॉर एग्जांपल बायोलॉजी में फर्स्ट चैप्टर से लेकर 22 चैप्टर इलेवेंथ का, फिर ट्वेल्थ वाले में फर्स्ट से लेकर 16 चैप्टर तक पूरा शेड्यूल चल रहा है, पूरा का पूरा शेड्यूल चल रहा है। कंप्लीट सिलेबस चार महीने में खत्म कराएंगे, नया बैच, बिल्कुल ब्रांड न्यू बैच। एक तो प्लस Subscription है, है ना, तो मैं रिकमेंड करूंगा फोर मंथ का Subscription हुआ प्लस दो मंथ की प्रैक्टिस, सिक्स मंथ का एक Subscription ले लिया प्लस का, और अपनी पढ़ाई आज से शुरू कर दी, आज से शुरू कर दी पढ़ाई। क्यों? रीजन क्या है? जब जागो तभी सवेरा, यही ना। तो उस पॉसिबिलिटीज को बनानी है दिसंबर। देखो बच्चों, अभी तक क्या किया इससे फर्क नहीं पड़ता, फर्क ये पड़ता है कि अब क्या करने वाले हैं, और वो दिन है आज। हर वो दिन जिस दिन तुम जग जाओ और अपनी पढ़ाई शुरू कर दो, वो दिन होता है आज। एक एडिशनल, कई बार हमारे साथ क्या होता है, हम पढ़ाई तो कर रहे होते हैं बट कुछ कुछ छोटे छोटे क्वेरीज होते हैं पढ़ाई से रिलेटेड, हमारे पेरेंट्स नहीं सॉल्व कर पाते, हमको कोई मिलता नहीं वो गाइडेंस देने वाला। तो Unacademy का आइकॉनिक Subscription तुम्हारे लिए बेस्ट रहेगा। सब कुछ जो प्लस पर हो रहा है वो तो है, साथ साथ में यहां पर एक तुमको पर्सनल कोच मिल जाता है, और ये पर्सनल कोच किसी ना किसी टॉप मेडिकल कॉलेज से पास आउट पर्सन है, जैसे कि मौलाना आजाद। मेरे बहुत से स्टूडेंट हैं, उनके कोच मौलाना आजाद के हैं, एम्स के कुछ हैं। तो जब ये अपनी एक्सपर्टीज के साथ में आपकी टेस्ट एनालिसिस करेंगे, आपके लिए स्टडी प्लानर बनाएंगे, तो पॉसिबिलिटीज तो बढ़ेंगी बढ़ेंगी। तुम्हारा बाई वीकली रिव्यू लेंगे, है ना, बाई वीकली रिव्यू लेंगे। तुम्हारे पर्सनल कोच हैं ना, तो तुम्हारी स्ट्रेटजी, अपनी स्ट्रेटजी जो पर्सन खुद सिलेक्ट होकर आया है, जब तुमको बताएगा तो सिलेक्शन क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहां पर सारे प्लस के बेनिफिट तो हैं, है ना। साथ साथ में देखो प्लस का बेनिफिट यहां पर भी वही सेम, यहां पर भी, यहां पर भी, यहां पर भी, यहां पर स्ट्रक्चर्ड कोर्स, पीडीएफ, आपको कोई बुक परचेज करने की जरूरत नहीं, सब कुछ Unacademy पर मिलेगा।
बट यहाँ पर ये एड ऑन फीचर है, personal coach, study planning, expert guidance, test analysis, और ये बातें दिखने में जितनी छोटी हैं सच में प्रैक्टिकली उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। तो करना क्या है बच्चों, आपको कोई ना कोई बैच ज्वाइन कर लेना है। जैसे अभी लेटेस्ट जो बैच चल रहा है वो क्या है, अभ्यास बैच। लेटेस्ट जो बैच चल रहा है वो है अभ्यास बैच, काफी बेहतरीन एजुकेटर्स हैं। उसके लिए Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करो, पहला स्टेप। सर्च करना है, इंस्टॉल करना है तुमको यहां से। इंस्टॉल करने के साथ में तुमको क्या करना है, अपने टारगेट को सिलेक्ट करना है, NEET ug, अपना गोल सेलेक्ट करो, प्लस पर जाओ, गेट Subscription पर जाएंगे एंड सिक्स मंथ का Subscription ले डालेंगे ना, सिक्स मंथ का Subscription, क्योंकि देखो board पोस्टपोन हो गया है, जेईई मेंस भी पोस्टपोन हो गया, तो NEET तो पोस्टपोन होने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है ना, तो क्यों रिस्क ले। तो go for this six month Subscription, twenty eight thousand. Before payment क्या करेंगे, ये कोड यूज कर लेंगे। कोड इज व्हाट, ATSir, ये कोड है, है ना, यहां लिख देता हूं, ATSir is the code. और इस कोड के साथ में Unacademy पर जितने भी तुम्हारे एजुकेटर्स हैं सबकी क्लासेस आपको क्या हो जाएंगी, सारी ओपन हो जाएंगी तुम्हारे लिए, तुम सब कुछ पढ़ सकते हो और तुम्हारी फीस भी टेन परसेंट ऑफ हो जाएगी। तो your fees will be reduced by ten percent और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में आपको सारा का सारा कोर्स मिल रहा है। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में आपको कंप्लीट, इसमें क्या क्या है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, इंडिया के top educators जो पढ़ा रहे हैं उन सबसे पढ़ सकते हो। क्या जरूरी है कि एक ही टीचर से पढ़ा जाए? सपोज कोई बहुत बेहतरीन ऑर्गेनिक पढ़ा रहा है, कोई बहुत बेहतरीन इनऑर्गेनिक पढ़ा रहा है, दोनों से पढ़ो। फिजिकल के लिए थर्ड टीचर ले लो, सबकी अपनी एक्सपर्टीज होती है। बॉटनी वाले से बॉटनी पढ़ो, जूलॉजी वाले से जूलॉजी पढ़ो, पॉसिबिलिटीज तो ऐसे बनती है ना। कोई ये नहीं पूछने जाएगा तुमसे कि आ, किस पर्टिकुलर टीचर से पढ़ते हो, ये जरूर पूछेगा कि किस मेडिकल कॉलेज में पढ़ते हो। तो पॉसिबिलिटीज Unacademy ने ओपन करके रख दी है तुम्हारे लिए, जहां पढ़ना चाहते हो वहां पढ़ो। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड कोटा जाओगे, रहने का खाने का पचास तरीके का खर्चा। Unacademy ने घर बैठे सेफ फॉर्म में मोबाइल या लैपटॉप में सामने बैठ कर टीचर से पढ़ो, डाउट लो, डिस्कशन करो, बात करो। आइकॉनिक में पॉसिबिलिटीज क्या है कि उनसे बात भी कर सकते हो, फोन पर बात कर लो, ये कोड यूज कर लो, सिक्स मंथ्स का Subscription thirty four, and I prefer this, I will prefer this six months का Subscription. आज इस मंथ में छह दिन है बच्चों, जनवरी आते आते हम डरने लगते हैं, हम डरने लगते हैं कि अब हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। अभी से शुरुआत कर दी, आज से अभी से, तो पॉसिबिलिटीज चेंज हो जाती हैं और उसी में से कुछ टारगेट चीजें छोटी मोटी आज तुम्हारे लिए लेकर आया हूं, ठीक है। तो आज जो लेकर चीजें आया हूं बहुत इंपॉर्टेंट है, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है और काम की चीज है। हर साल, हर साल पांच से छह क्वेश्चन बच्चों NEET में रिपीट होते हैं, NEET के ही प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, NEET में रिपीट होते हैं NEET के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, और ये बहुत इंटरेस्टिंग है। तो मैं चाहता हूं जो भी बच्चे मेरे साथ यहां लाइव हैं, मैं तुमको कुछ क्वेश्चंस दिखाऊंगा। पहले तो देखना कि वो देखो बार बार रिपीट हो रहे हैं, फर्स्ट थिंग। दूसरी चीज तुम उसका आंसर भी मेरे साथ ही दोगे, ठीक है। तो it will be around like fifty five questions total, कितने फिफ्टी फाइव क्वेश्चंस हैं, 55 क्वेश्चंस। और मैं चाहता हूं हर क्वेश्चन का आंसर हर बच्चा बच्चा दे जो भी यहां पर लाइव है। तो कहानियों को शुरू कर सकते हैं, तो यस बोल दो जल्दी से चैट बॉक्स में, जल्दी से यस बोल दो, जल्दी से जल्दी बच्चों, क्विक फॉर्म में। प्रिपेयर्ड हो जल्दी से बता दो, प्रिपेयर्ड हो, हाँ जी जल्दी से। देखो एक बड़ा मजेदार क्वेश्चन दिखाता हूं तुमको, देखो ध्यान से। अ ग्रुप ऑफ प्लांट, देखो ये कंप्लीट सिलेबस की बात कर रहे हैं तो हम तीन चार पांच चैप्टर्स का ले आया हूं मैं, बस 55 क्वेश्चन। अब ये मन, मतलब हर चैप्टर के साथ साथ में मैं लेकर आता रहूंगा, तो एक कंप्लीट एनालिसिस तुमको मिल जाएगी सीक्वेंस के बेसिस पर, like chapter 1, chapter 2, chapter 3। जैसे आज 5 या 6 चैप्टर्स की एनालिसिस प्रॉपर है, तो 5 चैप्टर से आप सोचो 55 क्वेश्चंस बने, तो सोचो कितने रिपीट होते होंगे हर साल ना, एवरी ईयर है ना, बहुत से क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। A group of plant and animal with similar trait और एनी रैंक इज, इसको क्या बोलते हैं, ये 1992 में और 1991 दोनों में ही रिपीट हुआ। पहला ऑप्शन आंसर तुम बताओगे, आंसर तुम बताओगे ना, है ना, species, genus, third one is what, order, and fourth one is taxon. जल्दी से आंसर दो, फर्स्ट का आंसर वेरी सिंपल। और मैं बताऊंगा तुमको कि कौन-कौन सी चीजें रिपीट हुई हैं प्रॉपर तरीके से, मैं तुमको सिस्टमैटिक बताऊंगा कि कौन-कौन सी चीजें रिपीट हुई हैं। फिलहाल ये एग्जैक्ट क्वेश्चन दो बार रिपीट हुआ है, ये एग्जैक्ट क्वेश्चन बच्चों दो बार रिपीट हुआ है। यस, तो आंसर विल बी व्हाट, सबको समझ में आ गया? ओके परफेक्ट परफेक्ट। तो दिस इज टैक्सॉन ना, टैक्सॉन ही है, और टैक्सॉन पर दो दो तीन तीन बार चार चार बार क्वेश्चंस रिपीट हुए। एक और क्वेश्चन इंटरेस्टिंग दिखाता हूं तुमको, बहुत इंटरेस्टिंग है, ध्यान से देखना। 1990 में और 1992 में। अच्छा ये क्वेश्चन बिल्कुल डिफरेंट था, ये देख रहे हो ये वाला क्वेश्चन, ये डिफरेंट था, टैक्सॉन है क्या। अब अगला क्वेश्चन इसी में घुमा दिया, a taxon is a group of related families, a group of related species, a group of a type of living species, और fourth one a taxonomical group of any ranking. बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन, यहां पर भी बताना, देख रहे हो ना, इस तरह के क्वेश्चंस ऑल इंडिया पीएमटी जिसको पहले बोलते थे, NEET में कितनी बार रिपीट हो रहे हैं, चार चार बार। ध्यान से आंसर दो, मैं चाहता हूं तुम्हारा कम्युनिकेशन प्रॉपर बनता रहे, कितनी चीजें रिपीट हुई हैं और रिपीटेड सारे क्वेश्चंस हम देखेंगे। इनफैक्ट 2019 में सीधे सीधे 6 क्वेश्चन रिपीट हुए बच्चों, 6 क्वेश्चन। तो मैं प्रॉपर एनालिसिस तुम लोगों को बीच बीच में बताता रहूंगा। आज की एनालिसिस ऐसी सी है, बहुत interesting. Answer is what again, taxon क्या है, taxonomic group of any ranking. कितने इजी, बट दो दो बार यहां पर भी रिपीट हो गए एक साल के गैप पर।
अच्छा, ये मत सो, ये मत सोचना कि इसके कोई रिदम है कि दो साल में एक बार रिपीट होता है। सजेशन क्या है कि जितने भी टॉपिक्स हैं, मैं अभी तुमको दिखाऊंगा, जितने भी टॉपिक्स हैं वो टॉपिक आपको समझने हैं, राइट। चलो अगला क्वेश्चन, यहां पर क्वेश्चंस की बातें करेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग है। Bacteria lack alternation of generation because, और यही सेम क्वेश्चन दोनों सालों में रिपीट हुआ, 1991 और 1992 में। जरा आंसर बताना इसका, आंसर बताना क्विक फॉर्म में, क्विक फॉर्म में। Bacteria lack alternation of generation because, ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों है? क्योंकि उसके पास सिंगैमी रिडक्शनल डिवीजन दोनों ही नहीं है, एक option. Distinct chromosome are absent, ये रीजन है। या कॉन्जुगेशन नहीं होता, जैसे नहीं दो सेल्स के बीच में सेक्स पिलाइज बनते हैं और वो एक्सचेंज ऑफ मटेरियल करते हैं, ये नहीं है। या फिर fourth option, no exchange of genetic material. Yes, तो answer is what? Wonderful. Not like that बच्चों ना साहिब, प्रॉपर क्वेश्चन के साथ में लिखो, लाइक क्वेश्चन नंबर 3 ऐसे लिखेंगे ना, question number 3 answer will be what? 1, ऐसे लिखो तो मुझे समझ में आएगा तुम किसका आंसर दे रहे हो। तो आंसर विल बी व्हाट? उसके पास ना तो सिंगैमी होते हैं, सिंगैमी का मतलब दो गैमीट्स का आपस में fusion is called as syngamy, और ना ही उसमें मियोसिस होते हैं ना, ना ही उसमें क्या होते हैं, मियोसिस होते हैं। ये दोनों ही नहीं होते, that's why they lack alternation of generation. कोई डाउट किसी बच्चे को नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन आसान है, ये क्वेश्चन दो बार रिपीट हुआ, सेम क्वेश्चन 1990 में और 1993 में। प्रोटोनेमा किसकी लाइफ साइकिल में मिलता है? प्रोटोनेमा स्टेज किसकी लाइफ साइकिल में? रिशिया, फ्यूनेरिया, एंथोसेरोस या फिर स्पाइरोगायरा? जल्दी से बताएंगे, जल्दी से क्विकेस्ट फॉर्म में। ओके, क्विकेस्ट फॉर्म में बताएंगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, ट्राई करो। और ये जो सेशन है ये उन रिपीटेड क्वेश्चंस को एक्सप्लेन करने का तरीका है जो आपको अगर आप कर लोगे। और बच्चों मेरे टेलीग्राम चैनल जो नीचे है डिस्क्रिप्शन में, आ, मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी चले जाना, वहां पर मैंने लास्ट 30 ईयर के NEET के क्वेश्चन की पूरी बुकलेट आज शेयर की है तुम लोगों से। तो कल काफी टाइम लगा इसको सेपरेट करने में, क्वेश्चंस तो बहुत दिखते हैं बट वो सेपरेट करने में कई बार टाइम लगता है, तो वो टाइम इंपॉर्टेंट है, तुमको देखने में बहुत आसान लग रहा होगा। तो answer is what? Funaria, perfect. Answer is what? Funaria की बात कर रहे हैं, तो फोर्थ का बी आंसर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, 1990 में और 1994 में दो दो बार रिपीट हुए, ठीक है, दो दो बार। कैस्पेरियन बैंड कहां पर मिलता है? दिख रहा है? चलो ट्राई करो। Where do the Casparian band occur? Where do the Casparian band occur? जल्दी से, जल्दी से इस एफर्ट को समझना। ये छोटे छोटे क्वेश्चन हैं जो रिपीटेड है, मैं इनकी पूरी लिस्ट दूंगा, बस मुझे 10 मिनट दो, अभी देखना। पहले एक बार क्वेश्चन की स्पीड बना लो। Where do the Casparian band occur, है ना? यस, तो आपको समझ में आ गई बातें।
हाँ जी, आपको समझ में आ गई बातें? जल्दी से जल्दी से। Answer is what? Endodermis, right. और ये दो दो बार क्वेश्चन आए हुए हैं, ये इस two thousand, uh, 1994 में और 1990 दोनों सालों में ये क्वेश्चन आए हुए हैं बच्चों। बहुत आसान क्वेश्चन है। एक और क्वेश्चन, कैम्बियम है, वैस्कुलर कैम्बियम क्या प्रोड्यूस करता है? जरा दिमाग लगाएंगे। हमारे पास कुछ अच्छे ऑप्शंस हैं जिसमें से primary xylem, primary phloem, vascular cambium की बात करें, वैस्कुलर का मतलब ही होता है क्या? वैस्कुलर बंडल बोलते थे ना, जाइलम फ्लोएम। तो अब उसमें वो क्या है? प्राइमरी जाइलम है, प्राइमरी फ्लोएम है, लाइक दैट। तो उसमें वो क्या है, वो आंसर मुझे जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, क्विक फॉर्म में, क्विक फॉर्म में। ओके, तो फिफ्थ का आंसर बच्चों ने बताना शुरू कर दिया, परफेक्ट, वंडरफुल। तो answer is what? Secondary xylem और सेकेंडरी फ्लोएम। आंसर क्या हो गया बच्चों? सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फ्लोएम। अब ये क्वेश्चन देखो, दो बार रिपीट हुआ, एज इट इज क्वेश्चन, सीधा सीधा क्वेश्चन एज इट इज चला गया। तुमको मैं दोबारा बोल रहा हूं, लास्ट में इस पर डिस्कशन करेंगे कि इंपॉर्टेंस क्या है previous year question की। पहले तो कुछ क्वेश्चंस कर लेंगे सिंपल लैंग्वेज में। अगला क्वेश्चन है बहुत आसान, मोनोकॉट लीफ के बारे में कौन सी बात यहां पर सच्ची है? ट्रू अबाउट मोनोकॉट लीफ। दो बार ये क्वेश्चन सीधा सीधा रिपीट होता है, two times. Reticulate venation, absence of bulliform cell from epidermis, inorganic food move upward and downward through xylem, and organic food move upward and downward through phloem. बहुत सिंपल, बहुत आसान क्वेश्चन, ट्राई करो, ट्राई करो। क्वेश्चन नंबर 7 बहुत आसान क्वेश्चन है। मोनोकॉट लीफ के रिगार्डिंग कौन सी बात इसमें बिल्कुल सही है, बिल्कुल परफेक्ट है? क्विक फॉर्म में आंसर देंगे, राइट? यस, तो आंसर हमारे पास क्या हो गया? ऑर्गेनिक फूड जो है वो अपवर्ड मूव करता है और डाउनवर्ड मूव करता है फ्लोएम के थ्रू। किसके थ्रू? फ्लोएम के through, not xylem, not xylem बच्चे, जाइलम आंसर नहीं होगा, है ना। अच्छा, बुलीफॉर्म प्रेजेंट होते हैं, बुलीफॉर्म सेल्स क्या होते हैं? जो लीफ की कर्लिंग करते हैं ना, उनको क्या बोलते हैं? जो जब लीफ सूख जाती है तो कर्ल हो जाती है, इससे फायदा क्या होता है? या पानी की कमी होती है तो बुलीफॉर्म सेल्स की वजह से वो लीफ कर्ल हो जाती है, तो ट्रांसपिरेशन ऑफ वाटर थोड़ा सा प्रिवेंट हो जाता है। और ये बोल रहे हैं एब्सेंट है, तो ये बात गलत हो गई। और यहां पर पैरेलल वेनेशन होता है। तो ये छोटी-छोटी बातें हैं जो तुमको बार-बार रिपीटेड फॉर्म में मिल रही हैं अलग-अलग सालों में। अच्छा, अभी कुछ लेटेस्ट क्वेश्चंस भी कराऊंगा तुमको। ये 2002 में क्वेश्चन आया और 1992 में। हमें करना क्या है, मैं तुमको आ, अपने टेलीग्राम चैनल पर नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उस पर कुछ पीडीएफ शेयर कर रहा हूँ। ऑटोमेटिकली मैंने मॉर्निंग में ही शेयर कर दी थी ऑटो, हालांकि तुम जाकर देख लो, जो बच्चे मुझे जानते हैं उनको पता है। तो मेरे पर्सनल टेलीग्राम पर वहां पर प्रॉपर वो पीडीएफ ऑलरेडी है, Unacademy ATSir। अब उस पीडीएफ को जाकर तुमको लेना है और ये सारे क्वेश्चंस को देखना है, है ना, प्रॉपर फॉर्म में। चलो बताना जरा जल्दी से क्विक फॉर्म में। Dwarfness can be controlled by treating the plant with, treating the plant with, बहुत सिंपल, बहुत आसान क्वेश्चन, बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान question. Dwarfness can be treated by, है ना, which one, जल्दी से बताएंगे क्विक फॉर्म में, बहुत बहुत आसान है ना, है ना। डन डन डन। दो बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है बच्चों, दो दो बार ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। हाँ जी डन। तो क्वेश्चन नंबर 8 में हमारे पास आंसर क्या हो गया, जिब्रेलिक एसिड। जिब्रेलिक एसिड से वी कैन ट्रीट ड्वार्फनेस। आपको पता है जिब्रेलिन का काम क्या होता है, इंटरनोडल एलोंगेशन। इंटरनोडल एलोंगेशन जब होती है बच्चों तो उससे क्या होती है, लेंथ इंक्रीज होती है, और वो लेंथ क्या करेगी, ड्वार्फनेस को कंट्रोल करेगी, या dwarfness can be treated by plant जो छोटी हाइट का है वो लंबी हाइट का। तो ये दो दो बार ये क्वेश्चन पूछा गया है और इसकी कोई गारंटी नहीं कि ये क्वेश्चन अब नहीं पूछा जाएगा। इसका मतलब पॉसिबिलिटीज हैं कि क्या पता इसी में से कुछ क्वेश्चंस आ जाएं। ये हमें तुम्हें समझना होगा कि पॉसिबिलिटीज को कैसे बनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत आसान, 1998 में और 1991 में दो बार ये क्वेश्चन पूछा गया 3 साल के गैप पर, और इसका कोई रिदम नहीं है, इसका कोई रिदम नहीं है। हार्मोन जो कि सेल डिवीजन से कनेक्टेड है, और ये क्वेश्चन बार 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 पूछा जाता है। हार्मोन जो कि सेल डिवीजन से कनेक्टेड है, जल्दी से बताएंगे क्विक फॉर्म में, जल्दी से बताएंगे। हम्म, hormone primarily connected with cell division, बहुत अच्छे, कुछ बच्चों के आंसर्स आ रहे हैं। तो आंसर विल बी व्हाट, सबको पता है, साइटोकाइनिन, जिसको हम जियाटिन के फॉर्म में भी बोलते हैं। क्या बोला, साइटोकाइनिन, जिसको हम जियाटिन के बारे फॉर्म में भी बोलते हैं। देखो क्वेश्चन बीएचयू पीएमटी में भी पूछा गया, 1990 में भी पूछा गया, 1994 में सीबीएसई पीएमटी में भी पूछा गया। बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर पहली बार इंट्रोड्यूस किसने किया था, ये बात तो सबको पता है। बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर, बहुत प्यारा क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन। हाँ जी जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, बहुत सिंपल। टेंथ का आंसर क्या होना चाहिए, याद है? एक बार क्विक फॉर्म में हम लोग देख रहे हैं। देखो जो भी चीजें सीखने को मिले, जहां भी ज्ञान तो बट रहा है, सबको पता है, तो जहां जहां से चीजें सीखने को मिले वो पॉसिबिलिटी। अभी एक ही क्वेश्चन तीन तीन बार पूछा जा रहा है अलग अलग एग्जाम्स में। हमें करना क्या है पता है? आंसर इसका क्या है पहले बताओ। ठीक है, डन, आंसर मिल गया, परफेक्ट, बहुत अच्छे। तो क्वेश्चन के साथ में लिखोगे तो एपीडी कैंडोले आपको नाम पता है, एपीडी कैंडोले के फॉर्म में। चलो जी अगली बात कर रहे हैं सिंपल फॉर्म में। Which of the following are found in extreme saline condition? ये neet 2017 का क्वेश्चन है। और जरा मुझे बताना ये क्वेश्चन प्लस इसका अगला क्वेश्चन, दोनों में कोई सिमिलैरिटी है क्या? दोबारा बोल रहा हूं, अगर आपने एक टॉपिक पढ़ा, टॉपिक का नाम क्या है? आर्की बैक्टीरिया। क्या नाम है बच्चों? आर्की बैक्टीरिया। आर्की बैक्टीरिया को अगर आपने ढंग से पढ़ लिया और इसके तीन टॉपिक पढ़ लिए तो आप 2017 का ये बेहतरीन सा क्वेश्चन कर लोगे और इसके बाद वाला क्वेश्चन भी कर लोगे। एक्सट्रीम सलाइन कंडीशन है ना, जल्दी से आंसर दें, जल्दी से आंसर दें क्विक फॉर्म में। और 2017 बिल्कुल लेटेस्ट क्वेश्चन है, तो मैं तुम्हारे चैट्स भी देख रहा हूं पैरेलल में, तो I really want your like proper two way communication होना चाहिए। पढ़ाई एक ऐसा प्रोसेस है, एंड ट्रस्ट मी, मैं दोबारा बोल रहा हूं, ये क्वेश्चन सेपरेट करना इट टेक टाइम है ना, इट टेक्स टाइम, बहुत सा टाइम लगता है। हमारे लिए तो है कि जी नेक्स्ट किया एक क्वेश्चन हो गया, लेकिन उस डेढ़ सौ क्वेश्चंस में मैं तुमको दिखाता हूं एक छोटी सी चीज, वन मिनट, यस एक मिनट बच्चों। टोटल जो क्वेश्चंस हैं ये देखो है ना, टोटल जो क्वेश्चंस हैं अगर मैं बात करूं प्रीवियस ईयर की बात करें और लास्ट थर्टी इयर्स की बात करें, थर्टी टू, नाइनटीन नाइनटी एट से बात करें बच्चों, मैं कुछ गारंटीड फॉर्म में चीजें बता रहा हूं तुमको। देन आफ्टर है ना, आंसर तो यही है, ठीक है, आंसर तो ये है ही है। आ, मैं नाइनटीन एटी एट से बात कर रहा हूं टू थाउजेंड ट्वेंटी तक। कितने क्वेश्चंस हैं सर, एनी आइडिया? तो जरा आइडिया बता देता हूं तुमको, आइडिया कितने हैं जरा समझना। यहां पर समझने वाली बात यह कि तुम्हारा जो टोटल, टोटल इलेवेंथ क्लास के सारे चैप्टर्स की बात करूं, 1849 questions are there. It is previous year question, it is what? Previous year questions. कभी कैलकुलेशन करके देखो और उस हिसाब से सिस्टमैटिक चल के देखो, यू विल फील गुड। जिसमें चैप्टर नंबर वन में सबसे कम है 28, चैप्टर नंबर टू में 148 क्वेश्चंस। तो ये मैंने प्रॉपर एनालाइज कर रखा है चीजें, अगर तुम देख पा रहे हो तो इट इज प्रॉपर एनालिसिस के फॉर्म में यहां पर दे रखी हैं चीजें। I hope this is visible to everyone. Yes, तो ये जो एनालिसिस है ये तुमको समझना होगा और ये एनालिसिस के कुछ पॉइंट्स मैं तुमको बता रहा हूं। तो इट इज 1849 क्वेश्चंस, अठारह सौ उनचास हिंदी में बात करें। This is for eleventh only, this is for बच्चों इलेवेंथ ओनली। और अगर मैं ट्वेल्थ की बात करूं तो इट इज कितने हैं? यस, 1495 क्वेश्चंस। व्हाट? 1495 क्वेश्चन। अब इसको ऐड कर लो, है ना, इसको ऐड कर लो भाई, कितना हो जाएगा इसको ऐड करने पर?
हाँ जी, 1849 plus 1495, it will be what? 3344, 334, 3344। Hindi में बात करें सीधी सी, 3344 क्वेश्चन है बच्चों, 3344 क्वेश्चन। और इस 3344 में मैंने जो एनालाइज किया पिछले 3 से 4 दिनों से मैं इस चीज पर लगा हुआ हूं, और जिसमें से कुछ क्वेश्चन सैंपल के फॉर्म में लेकर आया हूं, बट एक चीज एनालिसिस के फॉर्म में मैंने लास्ट में देखी, क्या ध्यान से समझना, बहुत काम की चीज बता रहा हूं, कोई फालतू की बकवास नहीं। जो एनालिसिस है वो तुम्हारे सामने, इसकी फोटो तुमको मिल जाएगी बाद में, टेलीग्राम पर मिल जाएगी। ये 3000 क्वेश्चन अगर कोई बच्चा है ना, जैसे कि मैं Special class में, मेरी मॉर्निंग में स्पेशल जो बच्चे हैं उनको पता है, मॉर्निंग में मेरी 8:35 पर एक क्लास होती है और शाम को मैं यही सात साढ़े सात पे अब क्लास करने वाला हूं। तो डेली बेसिस पर मैं बच्चों को 300 से 350 क्वेश्चंस करा रहा हूं, लाइक 300 से 350 क्वेश्चंस डेली बेसिस पर। अच्छा, मैं अगर 300 कितने 350 क्वेश्चंस डेली बेसिस पर करवाऊं तो क्या 10 दिनों में, 10 दिनों में मैं इस पूरे प्रीवियस ईयर को कंप्लीट कर सकता हूं, हां या ना? और वो भी पिछले 32 सालों से, two thousand, uh, nineteen eighty eight से लेकर आज 2020 तक। तो ऑटोमेटिकली पॉसिबिलिटीज बढ़ रही हैं। और बच्चों बात को समझो, हर चीज, जैसे ये क्वेश्चन आपको दिख गया 2017 में आर्की बैक्टीरिया के बारे में पूछा है, ध्यान से देखो, एक सिंपल सी बात, मेथेनोजेंस बिलोंग्स टू, अगला क्वेश्चन देख रहा हूं, मेथेनोजेंस बिलोंग टू, क्या तुम आंसर बता सकते हो? अगर तुमने आर्की बैक्टीरिया पढ़ा है तो तुमको लगता है कि ये अलग क्वेश्चन है। एक छोटा सा टॉपिक तुमने पढ़ा और तुमने खटाक से आंसर बताया कि जी ये आंसर आ गया आपका। एक आर्की बैक्टीरिया ये कब आया? 16 में। ये कब आया था बच्चे? ये वाला कब आया था? देखो ये 17 में। एक्सट्रीम सलाइन कंडीशन, तो आर्की बैक्टीरिया एक टॉपिक हो गया ना। पॉसिबिलिटीज को समझ पा रहे हो, हाँ या ना? तो जब ऐसे क्वेश्चंस बार-बार रिपीट हो रहे हैं, हर साल रिपीट हो रहे हैं, इसका मतलब वो जो 3000 है ना, 3030 है ना, 344 क्वेश्चंस हैं, है ना, पिछले ट्वेंटी, थर्टी टू इयर्स के, किस, कितने चैप्टर में से, 38 चैप्टर में से, और हर चैप्टर की एनालिसिस है वो मैं तुमको भेज दूंगा, एक तुमको आइडिया भी मिल जाएगा करना क्या है। और पीडीएफ भी भेज दी है बच्चों, पीडीएफ परचेज करने की जरूरत नहीं, पीडीएफ भी भेज दी है टेलीग्राम चैनल पर। बस डेली बेसिस पर उस एनालिसिस को समझना है और कुछ टॉपिक्स पढ़ने हैं। अब उस टॉपिक के लिए करना क्या है, एक छोटी सी बात और बताता हूं, ध्यान से समझना। एक छोटी सी बात तुमको और बताता हूं, बहुत छोटी सी बात, जो एनालिसिस की प्रॉपर, ध्यान से बता रहा हूं, 1 मिनट।
मैं एक चैप्टर का, चैप्टर की छोटी सी एनालिसिस तुमको बता रहा हूं बच्चों, बहुत छोटी सी बात। मैं बात करूं अगर यहां पर एक प्रॉपर एनालिसिस के फॉर्म में चीजें हैं, प्रॉपर सिस्टमैटिक फॉर्म में, अगर तुमको दिख रही हैं, हालांकि दिखेंगे नहीं, बहुत छोटी हैं, right. The thing is important, यहां पर 2018 में क्वेश्चन आया डेफिनेशन ऑफ टूल्स का, लाइक हर्बेरियम है ना, की है ना, फ्लोरा, ऐसे ऐसे डेफिनेशन ऑफ की, और उसके अगले साल ही क्वेश्चन आ गया हार्बेरियम के डेफिनेशन का। बात मेरी समझ पा रहा हूं, सेम क्वेश्चन। और फिर उसके अगले साल फिर से हार्बेरियम पर क्वेश्चन आया, तो एग्जैक्ट सेम क्वेश्चन उठाया गया, हालांकि कुछ एग्जांपल्स भी अभी दूंगा। उसी तरह से जो क्वेश्चन है स्पीसीज, स्पीसीज की डेफिनेशन बच्चों पूछी गई है तुमसे, आ, ये 2016-17 में पीडीएफ में दे रखा है, और वही सेम क्वेश्चन तुमसे पूछा गया है कब, लाइक 1996 में अराउंड, तो वही 5-6 साल 10 साल पहले वो क्वेश्चन दोबारा रिपीट हुआ। ऐसे ऐसे करके सिर्फ लिविंग लिविंग वर्ड से आपके लगभग 12 क्वेश्चन बन रहे हैं आउट ऑफ 28 क्वेश्चन। टोटल 28 क्वेश्चन पिछले 32 सालों में, 30 सालों में पूछे गए, है ना, 28 क्वेश्चन, जिसमें से 12 क्वेश्चन रिपीटेड हैं, आपस में वो मैच करते हैं, कहीं थोड़ा सा कहीं पूरा पूरा एग्जैक्टली। तो जब लगभग हाफ, चलो पूरा तो हाफ नहीं बोलेंगे, बट लगभग हाफ जब रिपीट कर रहे हैं बच्चों, पॉसिबिलिटी समझ रहे हो, तो हमारी क्या ड्यूटी बनती है, हमारी ड्यूटी क्या बनती है सिंपल फॉर्म में। ऐसे बहुत से क्वेश्चंस हैं, ऐसी की लिस्ट मैं पूरी दिखा दूंगा। तो हमारी ड्यूटी बनती है कि हम उस, अब देखो ये 2014 में question, archaebacteria differ from eubacteria, और ये सेम क्वेश्चन रिपीट हुए हैं। अगर आप एक आर्की बैक्टीरिया ढंग से कर पाते हो तो क्या इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हो, हाँ या ना? खटाक से आंसर दो मुझे, तुरंत आंसर दो इसका, तुरंत का तुरंत, आई नीड आंसर, जल्दी से जल्दी से। बातें समझ में आ रही? अब सिर्फ बाय ये, अ, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन टोटल 148 क्वेश्चन है, है ना, 148 क्वेश्चंस। ये क्वेश्चन 2014 में आया हुआ है। आप देख रहे हो वही same archaebacteria, archaebacteria, archaebacteria. अगर कोई बच्चा करना चाहे, in fact as it is question भी दिखाऊंगा तुमको, आंसर हमको पता चल गया सेल मेम्ब्रेन के बेसिस पर, ठीक। तो ये पॉसिबिलिटीज आपको ऐसे ही बनानी, ये पॉसिबिलिटीज बिल्कुल ऐसे बनानी। अब एक और क्वेश्चन देख लो, आर्की बैक्टीरिया पढ़ रखा है ना, एक छोटा सा टॉपिक, लो भाई 1998 में भी, which can grow multiply and at high temperature 105, देख लो भाई चार ऑप्शंस। आर्की बैक्टीरिया पढ़ा है एनसीईआरटी से, बात खत्म, इससे ज्यादा कोई पॉसिबिलिटी ही नहीं बनती। चलो जी अगली बात जल्दी से बताओ, बातें समझ में आ रही बच्चों? तो ये पॉसिबिलिटीज जैसे ही आप करोगे, है ना, थर्मोफिलिक सल्फर बैक्टीरिया, तो आप आर्की बैक्टीरिया को अगर टॉपिक, हमें करना क्या है, मेरी बात को समझो, मैं दोबारा बोल रहा हूं, क्वेश्चन जो लेटेस्ट आया, क्वेश्चन जो लेटेस्ट आया, छोटी सी बात, साइन हमें टॉपिक बनाने, how many topics are created, और वो टॉपिक मैं तुम्हारे लिए बनाकर दूंगा। हर सीरीज के शुरू होने से पहले मैं तुमको कीवर्ड दूंगा। हर चैप्टर के शु-, संभव सीरीज है ना अपनी 28 से स्टार्ट हो रही। What I will do, what I will do is what, her chapter के कीवर्ड्स, कीवर्ड्स, कीवर्ड सीरीज की बात मैं बहुत पहले किया करता था, अभी टाइम है उसका, अभी वो देने वाला हूं तुमको। फॉर एग्जाम्पल यहां पर साइंटिफिक नेम ऑफ मैंगो पर दो दो तीन तीन बार क्वेश्चन आ गया कि which of the following is correctly written, Mangifera indica Linn, Mangifera indica. दूसरा क्वेश्चन क्या है, Mangifera indica is the scientific name of, घुमा रहे हैं यार, बार बार घुमा रहे हैं, दो बार ये क्वेश्चन आ गया, समझ रहे हो। तो ये लेटेस्ट क्वेश्चन में आते हैं। अगला टॉपिक जो है रूल्स ऑफ आईसीबीएन पे क्वेश्चन आ रहे हैं, तो you have to write the topic as well. ICBN के रूल्स, जो डेफिनेशन है, टूल्स पर बातें कर रहे हैं, तुमको वो पॉइंट आउट करना पड़ेगा, वो तुमको पॉइंट आउट करना पड़ेगा। हाउस फ्लाई का डिस्क्रिप्शन पूछा है, अगले साल डॉग का डिस्क्रिप्शन पूछा है, उसके अगले साल है ना टोमेटो के बारे में पूछा है, और उसके अगले साल पोटैटो के बारे में पूछा है। तो हर साल एक एक को देख रहे हैं। अच्छा, इसका कोई रिदम नहीं है, पढ़ना तो हमें वैसे सब कुछ है, लेकिन एटलीस्ट ट्राई तो कर सकते हैं कि हम अपने प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चंस को एग्जैक्टली रट लेंगे तो तुम्हारे 40 मार्क्स सिर्फ बायोलॉजी में कहीं नहीं गए, 40 मार्क्स बायोलॉजी में कहीं नहीं गए, ट्रस्ट मी, मिनिमम 40 मार्क्स जो एनालिसिस हुई। तो यहां पर भी आपको चीजें समझ में आ रही हैं। एक और क्वेश्चन देखो, यही सेम क्वेश्चन दो बार रिपीट हुआ है, 2016 में भी, 2017 में भी, NEET में। वायरॉइड के बारे में पूछा है, एज इट इज क्वेश्चन, सीधा सीधा question. Viroid differ from virus in having what? बताओ भाई, इसका आंसर तो सबको पता होगा, इसका आंसर तो सबको पता होगा, यस, जल्दी से बताओ। हम्म, बहुत आसान, सारे बच्चों को क्लियर है। तो RNA molecule without protein coat will be known as, तो वायरस के बाहर तो कैप्सिड होता है, वायरॉइड के बाहर ऐसी चीजें नहीं होती हैं। समझ रहे हो ना मेरी बात, क्लियर है? कहानियां बहुत आसान। एक देखो 15 में भी रिपीट हुआ, 17 में भी रिपीट हुआ, एक ही क्वेश्चन दो दो बार, एक ही क्वेश्चन दो दो बार, बहुत आसान। बताना भाई, which can survive without oxygen, answer मिला? जल्दी से बताओ। क्वेश्चन नंबर 16, बहुत इजी, 15 का सी बता दिया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन का आंसर 16 का बताएंगे। 16 जल्दी से जल्दी। Which among the following are the smallest living cell known without a cell wall, है ना? तो आंसर आपको मिल गया माइकोप्लाज्मा के फॉर्म में। इसी में एग्जांपल में आपको पता ही भी है, pleuropneumonia like organism. Done, easy and simple. Next question आपके लिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कितनी बार पूछा गया ये क्वेश्चन? 2003 में भी पूछा गया, 2016 में भी पूछा गया, 2003 में भी पूछा गया और 2016 में भी पूछा गया। स्पीसीज के बारे में क्या पूछा? स्पीसीज के डेफिनेशन के बारे में ध्यान से। रियल बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन है, लोएस्ट यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन है, right? Artificial concept of human mind which can not be defined as absolute term है, या फिर real unit of classification devised by taxonomist. तो हमारे पास चार ऑप्शंस हैं, जल्दी से बताओ। स्पीसीज को करेक्टली डिफाइन, और ये क्वेश्चन दो दो बार पूछा गया, ये क्वेश्चन दो दो बार पूछा गया बच्चों, जल्दी से बताओ क्विक फॉर्म में, वेरी सिंपल, बहुत आसान क्वेश्चन। हम्म, ओके, परफेक्ट, परफेक्ट, ठीक है ना, डन। तो यहां पर आंसर क्या हो गया? It is the real basis of classification, basic unit of classification. दो बार ये क्वेश्चन पूछा गया। कोई बच्चा अगर 2003 का पेपर सॉल्व करके जाता तो 2016 में उसकी बल्ले बल्ले हो जाती, समझ पा रहे हो? और क्या पता 16 का पेपर 2021 में भी आ जाए। करना तो यही है ना। आज के, आज का लेक्चर क्यों है? What is the importance of today's lecture? आज क्यों हम क्लास कर रहे हैं? सिर्फ ये बताने के लिए कि वो बच्चे जो ये गलती कर रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं कर रहे, उनको ये समझना होगा कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हर साल 4 से 5 क्वेश्चन मिनिमम, मिनिमम, वरना वो अगर हम टॉपिक वाइज बात करें तो 10-12 भी क्रॉस करते हैं। तो हर साल जब इतनी चीजें हो रही, आउट ऑफ सिर्फ बायोलॉजी, केमिस्ट्री के क्वेश्चंस जेईई मेंस के उठाकर सॉल्व कर लो। वैसे तो हर्षित सर आपको बता देंगे, ये भाई साहब सीधे सीधे जेईई मेंस के उठा के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो जेईई मेंस के क्वेश्चन, फिलहाल मैं केमिस्ट्री में कुछ नहीं बोल रहा हूं, बट फिर भी इस चीज को समझो, चीजें रिपीट हो रही हैं, डाटा वाइज तक रिपीट हो रही हैं, पॉसिबिलिटीज तुमको बनानी है। अगला क्वेश्चन, ओके, करेक्टली मैच की बात कर रहे हैं। 2010 में, 11 में भी पूछा गया, 2016 में भी पूछा गया। क्या इसमें से कौन सी चीजें करेक्टली मैच्ड है? कौन सी चीजें बच्चों करेक्टली मैच्ड है? बहुत आसान क्वेश्चन, बहुत सिंपल क्वेश्चन, जल्दी बताओ, जल्दी से जल्दी बताओ, क्विक फॉर्म में, जल्दी से जल्दी बताओ।
है ना? जल्दी से जल्दी बताओ। 2011, 2016, बहुत आसान, सबको पता है, है ना? किसकी किसकी बात हो रही है? टिग्रिस, बात समझ पा रहे हैं? टिग्रिस। तो क्या प्राइमेट फैमिली है? क्या ये सही है? मस्का क्या इसका ऑर्डर है या जीनस है? तो ऐसी चीजों को तो याद रखना पड़ेगा। और ऐसी छोटी-छोटी चीजें दो-दो बार पूछ ली जा रही हैं। मतलब यहां पर मक्खी के बारे में पूछकर तुम्हारे 4 नंबर छीनने की कोशिश की गई, लेकिन मुझे पता है कि बच्चे अब नहीं करेंगे ऐसा। इस इंटेंशन से आया हूं कि बच्चों का अब गलत ना हो। यार सिर्फ तुमको कितने क्वेश्चंस करने थे, मैंने क्या बताया? तीन हजार तीन सौ चौवालीस, थ्री थाउजेंड थर्टी, है ना, three hundred forty four questions, previous year के questions, and I am guaranteeing you, ये ज्यादा क्वेश्चन नहीं, मैं दोबारा बता दूं, ये ज्यादा क्वेश्चन नहीं है। मेरी क्लास में आकर देखो, मॉर्निंग में बच्चे दो दो सौ क्वेश्चन यूं चुटकियों में करते हैं। 2 घंटे की क्लास लेता हूं, साढ़े आठ से साढ़े दस डेली, डेली मॉर्निंग में, और 200 क्वेश्चन वहीं के वहीं निपटाता हूं। दो सौ, two hundred question per hour, hundred questions daily basis पर, प्लस माइनस दस बीस पचास क्वेश्चन कभी आगे पीछे हो गए, वो एक सेपरेट चीज है। बट एक टारगेट के साथ में स्पीड से चलते हैं, पंद्रह पंद्रह सेकंड के क्वेश्चन का टाइम देते हैं और खटाखट बच्चे सॉल्व कर रहे हैं। 10 दिन में इसको करवा देंगे यार, बट करना क्या है, चैप्टर वाइज करेंगे। अब सारा सिस्टम तुमको 9 बजे सारा शेड्यूल मैं बताऊंगा। सारे बच्चों को करना क्या है, नाइन ओ क्लॉक चुपचाप आ जाओ, एक पूरा शेड्यूल डिस्कस करेंगे। संभव सीरीज में बायोलॉजी कैसे होने वाली, कल निपुण सर ने क्लास ले ली थी तुम्हारी, तो यहां पर आपको समझ में आ गया। अगला question, one of the most important function of botanical garden क्या है? 2003 2005, सीधा सीधा पूछ लिया, 2003 और 2005 दोनों ही टाइम में पूछ लिया। जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो, जल्दी से, जल्दी से बता दो। हम्म, बातें समझ में आ रही हैं। 2003 में भी रिपीट हुआ, 2005 में भी रिपीट हुआ, सेम क्वेश्चन बॉटनिकल गार्डन के बारे में। क्या तुम एक हार्ड वर्किंग बच्चे हो? दूसरा क्वेश्चन, क्या तुम स्मार्ट वर्किंग बच्चे हो? दोनों में जमीन आसमान का फर्क है बच्चों। सबके पास 24 आवर्स है, बट सेलेक्ट कुछ ही बच्चे क्यों हो रहे हैं, वो भी लेस देन 1%। ये भी उसमें से एक मेथड है जो मैं तुमको यहां पर करवाऊंगा संभव सीरीज में। कहने का नाम सीरीज है, बट हम Unacademy के प्लेटफॉर्म पर, Unacademy पर वो सब कुछ चीजें तुमको मिलती हैं बच्चों, जो तुमको लाइक टॉप 10 में टॉप 100 में पहुंचाने के लिए यूं चुटकियों के लिए बहुत आसान, स्पेशली बायोलॉजी यार बहुत ईजी है, लोग इसकी वैल्यू नहीं करते। आज एक बच्चे का मैसेज आया, सर मेरे टीचर बोल रहे थे कि इस बार का पेपर टफ आएगा NEET का, आने दो, हम तो ये तो नहीं कहा ना कि एनसीईआरटी के बाहर आएगा, और हम एनसीईआरटी को इतना बढ़िया निचोड़ रहे हैं, इतनी अच्छे तरीके से कर रहे हैं कि कोई पॉसिबिलिटीज चेंज ही नहीं होंगी। तो ये दो क्वेश्चन है और हमारे पास पता है बॉटनिकल गार्डन में XU2 conservation, it is what XC2 conservation की बात कर रहे हैं।
ठीक है, तो ex situ conservation of germ plasm, सीधी सी बात हो गई। अगला क्वेश्चन, एक साल आया अगले साल फिर आ गया, एक साल आया फिर अगले साल फिर आ गया। जेनरा प्लांटेरम किसने लिखी? जेनरा प्लांटेरम लिखी किसने? एक छोटी सी बात, एक ही क्वेश्चन यार दो दो बार पूछे जा रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता कि ऐसी चीजों को तुमको गलत करना होगा। हमारे पास बेंथम एंड हुकर रटा हुआ होना चाहिए। क्या बेंथम एंड हुकर बच्चों रटा हुआ होना चाहिए? बातें समझ में आ रही हैं, यस और नो? चलो जी अगली बात, क्या मैंने तुमको टेक्सॉन अभी दिखाया था? उसी टेक्सॉन के कुछ क्वेश्चंस मॉडिफाइड फॉर्म में। स्मॉलेस्ट टेक्सॉन, किसी बच्चे को टेक्सॉन का कंसेप्ट क्लियर है तो पांच क्वेश्चन हो गए कि नहीं हो गए? सीधी सी बात। और स्मॉलेस्ट टेक्सॉन कौन सा है? हाँ जी जल्दी से, स्मॉलेस्ट टेक्सॉन कौन सा है? वेरी सिंपल, आंसर देंगे क्वेश्चन नंबर 21 का। परफेक्ट, तो आंसर हमारे पास स्पीसीज आ गई। आंसर क्या हो गई बच्चों? स्पीसीज आ गई। बहुत सिंपल, बहुत आसान क्वेश्चन। अगले की बात करें, लीनियस 1993 में, 1990 में। ये एनालिसिस कब से कब तक की है? 1988 से लेकर 2019 तक की है। 20 का पेपर तुम्हारे पास ऑलरेडी है, तुम उसको खुद देख सकते हो, खुद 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 भी कुछ करो। हालांकि मैं करवा दूंगा टाइम के साथ में, इतना ही था मेरे पास, पीडीएफ 19 तक ही थी मेरे पास, है ना। 20 वाली अलग से डाउनलोड की थी, बट उसको बाद में कर लेंगे। तो वो तो ऑटोमेटिकली तुमने दे ही दिया ना पेपर, इसमें आधे बच्चे ड्रॉपर हैं। चलो जल्दी से बताओ, Linnaeus evolve a system of nomenclature को क्या बोलते हैं? और ये क्वेश्चन बच्चों दो दो बार आया है, मैं दोबारा बता रहा हूं, ये दो दो बार क्वेश्चन आया, same question, same question binomial nomenclature का। ठीक है, परफेक्ट, बहुत बढ़िया, है ना। तो यहां पर कहानियां क्लियर हो गई, यहां पर कहानियां क्लियर हो गई, डन। 1998 में, 1992 में दो बार एक ही क्वेश्चन, सेम सेम सा। स्टैटिक कंसेप्ट ऑफ स्पीसीज, ये क्या होता है सर? पहले थोड़ी सी बुक थोड़ी डिफरेंट थी, बट हमें करना क्या है, प्रीवियस ईयर फिर भी पढ़ लेना है। अभी हमारे एनसीईआरटी में नहीं है directly, but we have to learn, क्योंकि प्रीवियस ईयर आए थे, कोई उठाकर मान लो दे दे, तो हम अपनी तरफ से प्रिपेयर्ड रहेंगे। यार 3000 मतलब नथिंग। तुमको जनवरी 30 तक, ये भी फिर भी ज्यादा बोल दिया, जनवरी 15 या 20 तक मैं तुम्हारे को कितने का प्रॉमिस, यहां पर जो बच्चे हैं उनको पता है, कोई बच्चा है तो चैट बॉक्स में लिखो कितने क्वेश्चन का प्रॉमिस किया मैंने, और मैं प्रॉपर रेगुलर बेसिस पर 2 से 300 क्वेश्चंस करवा भी रहा हूं। कितने क्वेश्चंस जल्दी से बताओ मुझे चैट बॉक्स में, जो भी बच्चे मेरे, अ, स्पेशल क्लासेस में आते हैं, जो भी मेरे बच्चे मेरे प्लस की क्लास में आते हैं, हाँ जी जल्दी से बताओ टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो हम लोग करने वाले हैं, जल्दी से बताओ चैट में, चैट में टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस। यस, अरे साहेब बच्चे वो सिर्फ प्रीवियस ईयर है। ओके, तो total number of questions will be what? 13,056 total. इसको एक सिंपल फॉर्म में हम देख लें तो 13,000 क्वेश्चंस हमने करने हैं। कब तक? हाँ जी, कब तक करने हैं? बातें समझ में आ रही बातें? तो जनवरी 30 तक अगर तुम्हारा 13,000 क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है, including previous year question, including exemplar और एग्जाम्पल मतलब इंक्लूडिंग प्योर एनसीईआरटी बेस्ड, अगर ये सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाए सिस्टमैटिक फॉर्म में, तो क्या उसके बाहर कोई पॉसिबिलिटी बचती? बचती ही नहीं। बात को समझना, उसके बाहर कोई पॉसिबिलिटी नहीं बचती। करना क्या है उसके लिए? अच्छे से पढ़ाई करनी, थियरी करवाऊंगा, क्वेश्चंस करवाऊंगा, प्रैक्टिस करेंगे ज्यादा से ज्यादा और पॉसिबिलिटीज को कन्वर्ट करेंगे सिलेक्शन में, राइट? आंसर सबको पता है, थियोफ्रेस्टस वर्ड याद रख लो। थियोफ्रेस्टस ने स्टैटिक कंसेप्ट ऑफ स्पीसीज, कि स्पीसीज में कोई एवोल्यूशन नहीं हुआ और ऐसी चीजें बताई गई, ठीक है ना? कहानियां समझ में आ गई? चलो जी, परफेक्ट, बहुत अच्छे। तो अब इस क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखना। Which of the following gametophyte is not independent, है ना, फ्री लिविंग, ठीक है, चार ऑप्शन है, टेरिस, पाइनस, है ना, फ्यूनेरिया और मर्चेंशिया। तो जो, जो हायर जैसे जैसे जाते रहते हैं वैसे गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट पर डिपेंडेंट होता है। सर ये कभी समझ में नहीं आया, आई विल टीच यू, है ना, मैं इसमें समझाऊंगा, संभव सीरीज में बताऊंगा। तो आपको पाइनस समझ में आना चाहिए। एक तो ये क्वेश्चन आया। अगला क्वेश्चन 2011 में क्वेश्चन देख रहे हो, ध्यान से देखना। Gametophyte is not an independent free living generation. Same question कब? 2011, और इधर क्या था? 2015। Gametophyte is not independent free living. फर्क समझ रहे हो? क्वेश्चंस का फर्क समझ रहे हो? पॉसिबिलिटीज देख रहे हो, हाँ या ना? हाँ या ना, यस और नो। तो इस क्वेश्चन में देखो बस थोड़ी चीजें चेंजेस कर दी, बाकी वही चीजें हैं। तो कंसेप्ट क्लियर है अगर कि ये नॉट एन इंडिपेंडेंट का कंसेप्ट कि ये गैमेटोफाइट होता क्या है, स्पोरोफाइट होते क्या है। बच्चों को लिटरली नहीं पता, बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि एक प्लांट है, समझो मेरी बात, एक प्लांट, एक प्लांट के अंदर एक फोटोसिंथेटिक लीफ होती है और अगर उसके ऊपर स्पोर बियरिंग बॉडीज आ जाएं तो उसी लीफ को बोलेंगे स्पोरो, स्पोरोफिल्स। स्पोरो कंसेप्ट देखो, एक स्पोरोफाइट प्लांट है, सीखना, एक स्पोरोफाइट प्लांट है जो कि डिप्लॉइड होते हैं, इसके ऊपर जो लीफ है उस लीफ का नाम क्या है? स्पोरोफिल्स। स्पोरोफिल्स के ग्रुप को बोलते हैं क्या? कोन्स या फिर स्ट्रोबिलाई।
क्लियर कर लेना कंसेप्ट। स्पोरोफिल्स के ऊपर जो स्पोर बियरिंग ऑर्गन होता है उसको बोलते हैं स्पोरेंजिया। स्पोरेंजिया के अंदर होते हैं क्या? स्पोर मदर सेल, जहां से वो स्पोर्स बनते हैं, स्पोर मदर सेल। बातों को समझें। स्पोर मदर सेल में मियोसिस होती है। स्पोर मदर सेल में बच्चों क्या होती है? मियोसिस होती है, और वो बना लेते हैं स्पोर्स, और यही स्पोर जर्मिनेट करके बच्चों क्या बनाते हैं? गैमेटोफाइट, गैमेटोफाइट। और इस गैमेटोफाइट के अंदर बात को समझेंगे, इस गैमेटोफाइट के अंदर क्या होता है? मेल एंथ्रीडिया जो सेक्स ऑर्गन होता है और फीमेल आर्चीगोनिया, आर्चीगोनिया। एंथ्रीडिया जो स्पर्म बनाते हैं, जो मेल गैमीट बनाते हैं, ध्यान से समझना है ना, वो क्या बनाते हैं? एंथ्रेजॉइड, एंथ्रेजॉइड। और ये क्या बनाते हैं? एग। ये दोनों फ्यूज होते हैं, बनाते हैं क्या? जाइगोट। और जाइगोट डेवलप करके फिर से स्पोरोफाइट बनाता है। बच्चा ध्यान से समझना, ये जिसको समझ में आ गया उसको कुछ नहीं दिक्कत है। इसी में थोड़ी बहुत चीजें चेंज कर दी गई। किसी में स्पोर से डायरेक्टली गैमेटोफाइट ना जनरेट करके क्या जनरेट करते हैं, मॉसेस में थोड़े से डिफरेंट फॉर्म में चीजें डेवलप हो जाती, प्रोटोनेमा बन जाते हैं, बड बन जाते हैं। पॉसिबिलिटीज को समझो। तो जब तक इन कंसेप्ट को समझोगे नहीं तो स्पोरोफाइट से sporophylls, sporangia, spore mother cell, spore, ये सब तो स्पोर स्पोर स्पोर। जब इसमें से स्पोर जर्मिनेट हुआ, क्योंकि स्पोर हैप्लॉइड है तो स्पोर हैप्लॉइड से गैमेटोफाइट बनाएंगे, गैमेटोफाइट से क्योंकि गैमीट हैं तो गैमीट प्रोड्यूसिंग सेक्स ऑर्गन को क्या बोलते हैं? मेल को एंथ्रीडिया, उसको आर्चिगोनिया। कंसेप्ट को समझना। और एंथ्रेजॉइड जाइगोट, पॉसिबिलिटीज को बनाना। जाइगोट जब डिप्लॉइड बन गया, जर्मिनेट करके फर्दर ग्रो करके स्पोरोफाइट बना गया। तो यही तो पूछा है कि अब इसके बाद एग्जाम्पल्स याद करने, कंसेप्ट समझा, एग्जाम्पल किया, काम बन गया। तो दोनों में ही हर बार वही सेम क्वेश्चन आ रहा है। चलो अगली बात, Chlorophyceae mode of sexual reproduction क्या है बच्चे? क्लोरोफाइसी में 1994 में क्वेश्चन पूछा है, ठीक है ना। तो आइसोगैमी आपको पता ना, क्लेमाइडोमोनास वगैरह में तो सब कुछ ही मिल जाते हैं। ग्रीन एल्गी की बात करें, क्या? Green algae, green algae, right. अच्छा, क्लेमाइडोमोनास हमें पता है क्लोरोफाइसी की बात कर रहे हैं। देखो 1998 में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन क्लेमाइडोमोनास, हमें यह पता है कि क्लोरोफाइसी का एग्जाम्पल होता है क्लेमाइडोमोनास। तो एक क्वेश्चन आया क्या इधर, क्लोरोफाइसी में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मोड कौन सा होता है? आइसोगैमी, एनाइसोगैमी, ऊगैमी। अगला ही क्वेश्चन क्या पूछते हैं, है ना, 1998 में आइसोगैमी, होमोगैमी, सोमैटोगैमी या फिर होमोगैमी। तो पॉसिबिलिटीज तो ऐसे ही चेंज हो गई ना, आपको समझ में आ गया कि आइसोगैमी तो होता है। हाँ, यहां पर ऑप्शंस कुछ और भी होते तो अलग बात है, हम एलिमिनेट करेंगे, हमारा आंसर आ रहा है, हम एलिमिनेट, सॉरी मैं ये गलत दे रखा है, है ना। तो आपको समझ में आनी चाहिए चीजें, आपको प्रॉपर चीजें समझ में आनी चाहिए। इस तरह से क्वेश्चंस आपको बार बार वही घुमाकर पूछे जाते हैं। क्लेमाइडोमोनास, ठीक है, done. Next, metagenesis is referred. पहले तो क्वेश्चन देखेंगे, 2015 का क्वेश्चन है, अभी बस 4-5 साल पहले का क्वेश्चन। मेटाजेनेसिस क्या है ये दिख रहा है, और यहां पर देखो most appropriate term to describe the life cycle in Obelia. Question को घुमाने का तरीका देखो, ओबेलिया में जो लाइफ साइकिल, ओबेलिया में जो लाइफ साइकिल है वो कैसी मिल रही है, एक क्वेश्चन ये आया है, है ना। और ऑप्शन में मेटामॉर्फोसिस, नियोटेनी, मेटाजेनेसिस और ऑल ऑफ दीज। आंसर क्या गया, मेटाजेनेसिस। कब आया, तो 1998 में। इधर देखेंगे 2005 में। तो जिसने, जिस बच्चे ने 1998 का वो क्वेश्चन किया होगा, क्या वो 2015 में एकदम छा गया होगा कि नहीं, हाँ या ना, यस और नो। बातें समझ में आ रही हैं, बातें समझ में आ रही हैं। तो वही सेम क्वेश्चन तो है, मेटाजेनेसिस यहां पर भी है, मेटाजेनेसिस उस वाले उसमें भी है। बातें समझ में आ गई, यस। अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन वगैरह की बात करें तो जिस बच्चे को ये कहानियां क्लियर हैं वो तो छा जाएगा, और ऐसी चीजों को पॉइंट आउट करना है। अगला क्वेश्चन, इसमें से कौन सा एनिमल है जो ट्रिप्लोब्लास्टिक है, 2010 में पूछा गया, ठीक है। प्लेटफॉर्म, स्पॉन्ज, टीनोफोरा और कोरल्स, बताओ जरा जल्दी देखकर बताओ, जल्दी से देखकर बताओ, जल्दी से देखकर बताओ, हम्म, जल्दी से देखकर बताओ। तो आंसर विद प्लेटफॉर्म, ट्रिप्लोब्लास्टिक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा अगली बात, which of the following animal bilateral है और ट्रिप्लोब्लास्टिक है, वो 2010 में था या 2009 में है, पिछले साल ही उसके पूछा गया, और यहां पर आपको आंसर समझ में आ रही बात, ठीक। तो कहानियां क्या हो गई, एस्की हेलमिन्थीज। तो पॉसिबिलिटीज तो आपको ट्रिप्लोब्लास्टिक और ऐसे जब कीवर्ड समझे, सर दोनों में मैथ समझ में आया नहीं, तो मेरे बच्चे थोड़ा सा कंसेप्चुअली और समझोगे तो पॉसिबिलिटीज ज्यादा तुम्हारे लिए इजी हो जाएंगी। हम ना हार्ड वर्क चक्कर में लगे रहते हैं, ये भी क्वेश्चन कर लें, ये भी क्वेश्चन कर लें, सबको खंगाल कर देखोगे ना तो वही कितने 2000 4000 क्वेश्चन की वैरायटीज निकल करेंगी ओनली हर चैप्टर के। और वो मैं अपने क्वेश्चंस में कराता हूं, हर चैप्टर के 300 से ज्यादा वैरायटीज के क्वेश्चंस नहीं होते क्योंकि उतनी ही लाइन बनती।
मॉर्निंग में जो बच्चा मेरी 8:35 की क्लास लगा रहा है डेली बेसिस पर, है ना, जैसे कल रिप्रोडक्शन यूनिट का टेस्ट है, पूरी रिप्रोडक्शन यूनिट 12th क्लास, और अराउंड 200 क्वेश्चंस होंगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, चार चैप्टर का टेस्ट है, यूनिट टेस्ट, 200 क्वेश्चन, और उसके बाहर कोई पॉसिबिलिटी ही नहीं, हालाँकि मैंने चैप्टर वाइज करवा रखे हैं। तो आप देख रहे हो ना, इस तरह से आपको थोड़ा सा समझना होगा। एक क्वेश्चन है देखो, 2013 में भी पूछा गया, 2015 में भी पूछा गया, same question. Jawless fish which lay egg in fresh water and whose, है ना, अमोनोसिटे लार्वा आफ्टर मेटामॉर्फोसिस रिटर्न। आप लोगों ने वो पढ़ा है ना, क्या? Anadromous migration, catadromous migration, right. तो यहां पर आपको पेट्रोमाइजॉन वर्ड याद होना चाहिए। दोनों सब साल में 2013 और 2015 में same question, same question animal kingdom में जाओगे तुमको ये ऑप्शंस मिल जाएंगे, सेम क्वेश्चंस तुमको मिल जाएंगे, ठीक है। जल्दी से बताओ, कहानियां क्लियर हैं, बातें दिख रही हैं, सिंपल। अच्छा जी, which of the following pair of have jawless fish, 2009 का क्वेश्चन, मैक्रियल रोहू, लैम्प्रे हैगफिश, है ना, ये हैगफिश के साथ में गुपीज की बात कर रहा हूं, लैम्प्रे और ईल। आंसर हमको समझ में आ गया। पिछले वाले क्वेश्चन में अगर आपको ऑप्शंस भी पता है तो चीजें बड़ी क्लियर हो जाती हैं तुम्हारे लिए। फिलहाल जॉलेस फिश ये हो गया, है ना। अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। वो क्वेश्चन दो बार पूछा गया था हालांकि। कोकोनट फ्रूट क्या है, ये मेरा बड़ा पर्सनल फेवरेट क्वेश्चन है। You have to learn this drupe word. Drupe के दो एग्जाम्पल दे रखे हैं एनसीईआरटी में, एक कोकोनट है, एक मैंगो। ड्रूप समझ लिया, जो ओरिजिनल फ्रूट है, ट्रू फ्रूट है, और ड्रूप टाइप ऑफ फ्रूट है ना, उसमें तीनों लेयर्स प्रॉपरली हैं, सिस्टमैटिक। तो कोकोनट में हमारे पास क्या हो गया, ड्रूप। अगला क्वेश्चन, अच्छा ये क्वेश्चन कब पूछा, 2017 के NEET में पूछ लिया। ड्रूप क्योंकि पढ़कर गए थे इसलिए कोकोनट पर तुरंत टिक लगा दिया। अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या आ गया, ड्रूप डेवलप्स इन, समझ रहे हो। अगला क्वेश्चन कब आया, ये 2011 का क्वेश्चन है। जो बच्चे 11 में क्वेश्चन करके गए होंगे ड्रूप के बारे में, उनको पता है कि ड्रूप के दो एग्जाम्पल एनसीईआरटी में दे रखे हैं, एक मैंगो है ना और एक कोकोनट। अच्छा जी, तो आंसर हमारे पास क्या चला गया, क्या कर सकते हो, पॉसिबिलिटीज समझ रहे हो मेरी बात, यस और नो, बातें समझ में आ रही, बहुत इजी, बहुत सिंपल, बहुत आसान। इन पॉसिबिलिटीज को समझो, समझ रहे हो, थोड़े से स्मार्ट वर्क कर नहीं सकते यार अपन। हम, हमारे साथ प्रॉब्लम यह है कि हम कंफ्यूज्ड हैं। हमारे पास ऑप्शन ये है कि हमारे पास बहुत ऑप्शन है। हमारे साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम कि हमारे पास बहुत से ऑप्शन है, ये भी है, वो भी है, वो भी है। एक जगह फिक्स होकर तो देखो, कोई भी एक टीचर, मैं नहीं कहता मैं, किसी भी एक बायोलॉजी टीचर को पकड़कर देखो, अच्छा ही होगा, लेकिन उसको पकड़ने से पहले प्रॉपर टेस्टिंग होनी चाहिए उसकी। टेस्टिंग ऐसा नहीं कि सर चलो एग्जाम दो, मतलब थोड़ा सा देख लो। और मैं ये समझता हूं कि हर टीचर अपने आप में बेहतर है, हर टीचर अपने आप में बेहतर करता है, नई चीजें इनोवेट करके लेकर आता है ताकि बच्चों का कुछ मतलब भला हो सके। समझ रहे हो ना, भला, वो भला करने की कोशिश कर रहा हूं। छोटा सा एफर्ट है, समझ जाओ तो बहुत अच्छी बात, बाकी दुनिया तो एफर्ट कभी नहीं समझती, बट मुझे लगता है कि तुम जरूर समझ पा रहे हो मेरी बात। अगला एक क्वेश्चन और, fruit of Mangifera indica is, भाई साहब बहुत टफ क्वेश्चन था, इतना टफ था कि 1991 अगर कोई करके गया था, क्योंकि हम कब से कर रहे हैं, 1988 से लेकर 2019 तक के क्वेश्चंस हम कर रहे हैं। तो कोई बच्चा ये करके गया था 1991 में, तो 2010 और उस दोनों पेपर में वो कर पाएगा कि नहीं, यह बहुत टफ क्वेश्चन है। आंसर इज व्हाट, कहानियां समझ में आ रही हैं, कहानियां क्वेश्चन में समझ में आ रही हैं, कितना इजी क्वेश्चन, कितने आसान क्वेश्चन, और तुम्हारा एक 4 नंबर तुम्हारे सामने रखा हुआ है। वो जो पूरी बुक है ना, ये ऐसी सी बुक आती है ना प्रॉपर, एक मिनट, ये ऐसी सी बुक आती है ना प्रॉपर, ऐसी सी प्रॉपर 30 इयर्स की, तुमको परचेज भी नहीं करनी, तुमको एग्जैक्टली परचेज भी नहीं करनी बच्चे। ये 30 ईयर की जो बुक है ना, चाहे एम्स उठा लो, ये तो मेरे पास एम्स की थी, ऐसे एमटीजी, मैं तुमको दोनों ही अपने टेलीग्राम पर डाल चुका हूं, दोनों ही अपने टेलीग्राम पर डाल चुका हूं। जाओ डाउनलोड करो, लैपटॉप में देखो, चैप्टर वाइज क्वेश्चन सॉल्व कर डालो। और जब मैं संभव सीरीज में पढ़ाऊंगा तो मुझे डेली का होमवर्क चाहिए कि तुम उसके एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन कर रहे हो मेरे साथ स्पेशल क्लास में, और उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पहले से करके आ रहे हो, समझ रहे हो? तो ये भी आंसर सिंपल सा था, ड्रूप। लो भाई एक क्वेश्चन और आ गया। जब आपने फ्रूट पढ़ा ही, मैंगो को अच्छे से पढ़ लिया, सिर्फ मैंगो के बारे में जानने से आप इतनी चीजें सीख पा रहे हो। तो एडिप, अच्छा ये क्वेश्चन देखो 2004 में आया, और इसके बाद अभी देखना एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, आ, वो जो है कौन सा फ्रूट जूस आता है बाबा का, और उसमें बोलते हैं बड़ा अच्छा सा, वो ताजे फलों को रहे हैं चूस जो है ना, ऐसे हैं हमारे फ्रूट जूस। <laughs> उनकी राइमिंग है, अपनी राइमिंग है। तो ये क्वेश्चन भी आया NEET में भी ये क्वेश्चन आया। देखो एक तो ये हो गया, मेसोकार्प की बात करें। अगली बात यहां पर वो कब का था question, 2004। Edible part of mango is mesocarp, edible part of, यहां पर ऑफ होगा, वो टाइपिंग एरर है, ठीक है, मेसोकार्प 2004 2002 सेम क्वेश्चन उठाकर डाल दिया एक साल के गैप पर। मेरी बातें समझ पा रहे हो? हाँ जी, तो भाई साहब ऐसा है ना, अभी 2004 और 2002 में नहीं, अभी और देखो, mango juice is obtained by, है ना, ताजे फलों को जैसे रहे हैं चूस, ऐसे हमारे, है ना, मैंगो जूस, ऐसा कुछ उनका ऐड आता है भाई, मैं कुछ नहीं बोल रहा हूं फिलहाल। तो <laughs> mango juice is obtained from, क्या बढ़िया बेहतर क्वेश्चन, जिसने 89 वाला क्वेश्चन कर लिया 2002 2004 में भी कर लेगा, और कोई गारंटी नहीं है कि अब नहीं आएगा क्वेश्चन, क्या पता इस साल फिर से आ जाए। इस एफर्ट को बच्चा समझ गया तो मजा आ गया, मेरा बच्चा कहलाएगा, समझ रहा है, मेरे स्टूडेंट कहलाओगे। बड़ा हूं तुमसे, टीचर मान लो, भाई मान लो, लेकिन इस कंसेप्ट को सीख लो यार, बहुत सीधी सी बात। कोई हेल्प चाहिए मैं हूं, बट पढ़ना तो पड़ेगा, पढ़, पढ़ाई के बिना कोई जादू नहीं करूंगा। चीजें दिखा सकता हूं कि वो देखो ऐसा है रास्ता, चलना तुम्ही को पड़ेगा। आंसर कर रहे हैं ताजे फलों को रहे हैं चूस, and that is called as mesocarp of mango juice. बातें समझ गए? <laughs> सेम सेम क्वेश्चन दो दो बार तीन तीन बार अलग अलग तरीके से पूछे जा रहे हैं। I hope तुम सारे बच्चे समझ में आ गए, समझ में आ रही बातें, हाँ या ना? ठीक, तो ये सब चीजें तुमको समझनी होंगी सिंपल से फॉर्म में। अगला कुछ क्वेश्चन देखते हैं। टोटल 55 है क्वेश्चन, ज्यादा नहीं है, है ना, तो अभी 10 मिनट में खत्म हो जाएंगे। चाइना रोज के बारे में है, अरे यार नाम में ही चाइना आ गया। फिलहाल चाइना रोज के बारे में पढ़ते हैं, पढ़ाना तो पड़ेगा। 2013 में एक क्वेश्चन था, चाइना रोज फ्लावर कैसा है, दिख रहा है बड़ा सा लिखा हुआ, जरा इसका 40 का आंसर बताना, 40 का आंसर बताना, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। हम्म, चाइना रोज, जल्दी से, China rose, question number 40, answers आने शुरू हो चुके हैं। तो इट इज व्हाट, अच्छा जी, क्वेश्चन में कुछ सिमिलैरिटीज लग रही, क्वेश्चन में कुछ सिमिलैरिटीज लग रही, हाँ या ना, ये बताओ। दोनों क्वेश्चन में कुछ सिमिलैरिटीज लग रही, यस और नो, पहले तो ये बताओ, फिर ऑप्शंस देखेंगे, ऑप्शन तो कम ज्यादा होते रहते हैं, बट क्वेश्चन में कुछ सिमिलैरिटीज लग रही, यस और नो, हाँ या ना। चलो, है ना, मैं तुम्हारे चार्ट देख रहा हूं बार बार कि कौन कौन से बच्चे ढंग से कर रहे हैं। तो अगेन 41 की बातें कर रहे हैं। क्या हम प्रीवियस क्वेश्चन की हेल्प से ये वाला भी क्वेश्चन कर सकते हैं? इट इज व्हाट मोनोडेल्फस, कहानियों को सिंपल फॉर्म में, ठीक है। तो बस यही चीजें हैं आपको समझनी है। ओके लो भाई, 2014 में, 2014 में ये क्वेश्चन आया, edible part of underground stem कौन सा है? ठीक, बातें समझ गए। स्टेम की बात करें तो हमेशा पोटैटो की बात आएगी। अच्छा ये बताना, कुछ सिमिलर सा क्वेश्चन है, है ना, हालांकि ये दो बार रिपीट हुआ है। ये बताना, ये क्वेश्चन कोई बच्चा नहीं कर पाएगा या कुछ कुछ कर भी सकते हैं, ये काफी ट्रिकी क्वेश्चन है।
हाँ जी, तुमको बस छोटे छोटे कीवर्ड्स को पकड़ना है, चीजें ऑटोमेटिक हो जाएंगी। बच्चा जल्दी से बताओ ये वाला क्वेश्चन, स्वीट पोटैटो का होमोलोगस क्या है? प्लीज गलती मत करना, होमोलोगस पूछा है। स्वीट पोटैटो का होमोलोगस क्या है, जल्दी से बताओ। ओके, तो answer is turnip, not this. ये एनालॉगस है, different origin same function then analogous. अगर अगली बार एनालॉगस क्वेश्चन आ गया तो क्या कोई बड़ी बात है? अगली बार ये एनालॉगस क्वेश्चन में आ गया तो क्या कोई बड़ी बात है? सेम क्वेश्चन दो दो तीन तीन बार रिपीट हो रहे हैं, यस, पॉसिबिलिटीज समझ पा रहे हो? ये बताना। neet 2017 का question, a group of plant और animal with similar trait of any rank, जल्दी से बताओ। हम्म, इसमें कुछ गड़बड़ है, इसको हटा रहा हूं ना, इसमें कुछ कंफ्यूजन है। फिलहाल ये बताना मुझे, which of the following is not a biofertilizer? Which of the following is not a biofertilizer? जल्दी से बताएंगे, इसमें से कौन सा बायोफर्टिलाइजर नहीं है। 2011 का क्वेश्चन है, जल्दी से बताएं। ओके ओके ठीक है, तो आंसर इज व्हाट, एग्रोबैक्टीरियम। तो ये बायोफर्टिलाइजर नहीं है, इसमें से तो हम लोग इसको एज ए होस्ट यूज करते थे टीआई प्लाज्मिड के फॉर्म में ना, टीआई प्लाज्मिड के फॉर्म में यूज किया करते थे, याद है? अच्छा, एजोला वाले क्वेश्चन भी रिपीट हुए हैं, ये जो रिपीटेड क्वेश्चंस डाल रहा हूं है ना, ईयर कई बार किसी एक आध में दिया नहीं हुआ है। तो एजोला के फॉर्म में आपको पता है एनाबेना, एनाबेना, और ये क्वेश्चन ध्यान से देखो, बायोपेस्टिसाइड के फॉर्म में ये क्वेश्चन है, which of the following is used as a biopesticide, जल्दी से बताएंगे। ये बीटी कॉटन का ये क्वेश्चन एक दो बार रिपीट हुआ है प्रॉपर तरीके से, ये वाले क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। ओके, तो 47 में आंसर आपको सबको समझ में आ गया है ना, ठीक है ना। बायोपेस्टिसाइड के पूछा क्या है, नॉट, तो ये भी यूज हो जाता है, ये भी यूज हो जाता है, बट ये नहीं होता। 2009 का क्वेश्चन था ये। Which one of the following is pair is not correctly matched, ये बता दो मजा आ जाएगा, ये बता दो मजा आ जाएगा जल्दी से क्विक फॉर्म में। यस, तो नॉट करेक्टली पूछा है 2004 में, रिपीटेड फॉर्म में क्वेश्चन था, है ना। तो ये तो बिल्कुल ठीक है, स्पाइरुलिना सिंगल सेल है, राइजोबियम भी ठीक है, ये एलिमिनेट कर दिया, ठीक। अब एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज बता रहा हूं तुमको। हाँ, बायो कंट्रोल कंपोनेंट की बात करें, बायोलॉजिकल कंट्रोल की बात करें, क्वेश्चन थोड़े आगे पीछे हो गए, ये पिछले वाले क्वेश्चन का रिपीट है ना। तो ये क्या काम क्या करता है बच्चे, बात समझ पा रहे हैं? फीरोमोन्स के फॉर्म में प्रोड्यूस करता है, 1998 का क्वेश्चन था ये, बहुत ही बेहतर आसान क्वेश्चन, और ये दो बार रिपीट हुआ क्वेश्चन पिछले वाले क्वेश्चन के फॉर्म में। अच्छा, एक अच्छा क्वेश्चन है, when a natural predator living being is applied on the other pathogen organism to control them and this process is known as, क्या कुछ रिपीटिशन मिल रहा है तुमको, समझ में आ रही चीजें? हाँ जी, क्या पिछले क्वेश्चन से इसका कुछ रिपीटिशन मिल रहा है, हाँ या ना? बातें समझ पा रहे हो? बायोलॉजिकल कंट्रोल पिछले क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, ये बातें समझ पा रहे हो, बायोलॉजिकल कंट्रोल कंपोनेंट की बात, और यहां पर भी बायो कंट्रोल है। तो बातें आपको बार बार वही सेम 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 मिलेंगी। You have to find that keyword की वो कीवर्ड कौन सा रिपीट हो रहा है बार बार। और इस तरह से ये नहीं कि तुम इससे सेलेक्ट हो जाओगे, लेकिन इससे तुम 30 से 40 क्वेश्चन मार्क्स, है ना, 30 से 40 मार्क्स प्रीवियस ईयर करके ही कर लोगे, है ना। अगला क्वेश्चन ये बताना भाई, ये क्वेश्चन है और काफी अच्छा है, जल्दी से बताओ, बहुत आसान क्वेश्चन है, ट्राई करो, बहुत आसान। Which of the following pair is wrongly matched, और यहां पे हमें पता है कॉलीफॉर्म जो बैक्टीरिया होते हैं, है ना, वाइनेगर वहां से नहीं बनता। हाँ, ईस्ट से इथेनॉल बनेगा, स्ट्रेप्टोमाइसिस, एंटीबायोटिक्स, मेथनोजेंस, गोबर गैस के बात के बारे में बात कर रहे हैं ना। अच्छा, अगली बात कर रहे हैं यहां पर ट्राइकोडर्मा, ये क्वेश्चन भी दो बार रिपीट हुआ है, है ना। Trichoderma has proved a useful micro organism for, सबको पता। अच्छा, दोबारा से आ गया ना बायो कंट्रोल, दोबारा से वो कीवर्ड आ गया आपका कौन सा, बायो कंट्रोल। पॉसिबिलिटीज तो ऐसे बन रही, बस क्वेश्चन थोड़े आगे पीछे हैं, right. An organism used as biofertilizer for raising soybean crop is, अभी अभी बात हुई थी हमारी, अभी अभी बात हुई थी, यस और नो। पॉसिबिलिटीज को देखो, समझो ढंग से। डन। तो अजोटोबैक्टर की बात हो गई, एजोस्पाइरिलम की बात हो गई और राइजोबियम की बात हो गई। तो answer will be what, this rhizobium. अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन 2019 का रिपीटेड है बच्चे, और अच्छा क्वेश्चन है फ्रैंकली। ये बताना 54 का आंसर बताना बच्चों, जल्दी से बताओ। 2009 का क्वेश्चन है, जल्दी से बताएंगे। Which of the following pair is wrongly matched, बहुत सिंपल आसान क्वेश्चन। अल्कोहल नाइट्रोजनेज, क्या ये फ्रूट जूस पेक्टिनेज, टेक्सटाइल में एमाइलेज और डिटर्जेंट में लाइपेज। ठीक है, आसान है। अब जरा आप देखेंगे इसमें तो हमको देख रहे हैं कि नाइट्रोजनेज का अल्कोहल से कोई रिलेशन नहीं है, राइट। एक क्वेश्चन आया मेजर गैस, मतलब मेजर कंपोनेंट ऑफ गोबर गैस, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आसान फॉर्म में। तो अमोनिया, मीथेन, इथेन और फाइनली यहां पर क्या ब्यूटेन की बात कर रहे हैं। गोबर गैस का मेन कंपोनेंट क्या है?
ये बताना भाई जल्दी से। क्वेश्चन आसान है, मेजर कंपोनेंट ऑफ गोबर गैस इज, बहुत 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 आसान क्वेश्चन। चलो जी, तो 55 का आंसर क्या हुआ बच्चों? परफेक्ट, तो answer will be what this, methane. कहानियां क्लियर है, कहानियां क्लियर। तो ये जो पॉसिबिलिटीज आपको यहां पर दिखी, ये रिपीटेड क्वेश्चंस की हैं। ये पॉसिबिलिटीज किसकी हैं बच्चे? बातों को आपको समझना होगा। ये रिपीटेड क्वेश्चन की पॉसिबिलिटीज हैं जो बार-बार पूछी जाती हैं। तुमको कुछ और भी एग्जाम्पल्स मैं इसी तरह के, आ, पीडीएफ के फॉर्म में भेज दूंगा, जो मैंने पूरी एनालिसिस करके बनाई है एक छोटे-छोटे फॉर्म में। अच्छा, समझना क्या है, पढ़ाई करते रहना है, पढ़ाई करते रहना है। ये रिपीटेड क्वेश्चंस की जो मैंने बातें की, जो भी दस मतलब पचास पचपन क्वेश्चंस तुम्हारे लिए लेकर आया, वो कहीं ना कहीं रिपीटेड हैं, कहीं ना कहीं उनकी पॉसिबिलिटीज बनती हैं। करना हमको तुमको बस एक छोटा सा काम है, अपनी पढ़ाई बेहतर तरीके से करनी है। और प्रीवियस ईयर NEET के क्वेश्चंस जरूर से जरूर। अब हमारे पास तीन काम हो गए, हमारे पास तीन काम हो गए। पहला, फर्स्ट थिंग इज व्हाट, हम थियरी पढ़ेंगे, हम बच्चों थियरी पढ़ेंगे किसमें, अपनी संभव सीरीज में, संभव सीरीज में अपनी थियरी करेंगे। फर्स्ट थिंग वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरी बात वेरी इंपॉर्टेंट, थियरी के बाद हम स्पेशल क्लासेस में उसके क्वेश्चंस करेंगे। स्पेशल क्लासेस में बात को सिंपल लैंग्वेज में समझो, स्पेशल क्लासेस में उसके क्या करेंगे बच्चों, क्वेश्चंस करने वाले हैं। अच्छा, आपकी एक टेस्ट सीरीज हम लोग स्टार्ट करेंगे, टेस्ट सीरीज भी स्टार्ट करेंगे, और जो कि है ना आपको Unacademy के प्लेटफॉर्म पर मिल जाएगी। वो टेस्ट सीरीज से तुम एनालाइज कर पाओगे। स्पेशल क्लास में प्रैक्टिस करते हैं, इसमें थियरी करेंगे, और साथ में ऐसे बहुत से लेक्चर, जैसे मैंने एनसीईआरटी सारांश इसी में मर्ज कर देना है। एनसीईआरटी सारांश से एनसीईआरटी की हर लाइन की एनालिसिस हो जाती है। तो ये पॉसिबिलिटीज तुमको कैसे बनानी है, रेगुलरली आकर ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर से प्रॉपरली, हालांकि अभी मैं नौ बजे इसके बारे में कुछ और भी डिस्क्रिप्शंस आपको दूंगा पूरे शेड्यूल के साथ में, ठीक है। तो पॉसिबिलिटीज इसी तरह से बनाओ, रेगुलरली पढ़ाई करो और चीज़ों को बनाते रहो। Unacademy पर जब भी प्लस पर आना हो तो ये कोड यूज कर लेंगे, है ना, तुम्हारे सर का ही कोड है, ATSir. प्लस पर तुमको हमेशा देखो, कई बार होता है कि हमें एक शेड्यूल चाहिए, एक सिस्टम चाहिए, एक डाउट डिस्कशन चाहिए, टीचर के साथ कनेक्ट होना है, टीचर से डायरेक्टली अपनी प्रॉब्लम बतानी है, सर ये टॉपिक पर्टिकुलरली नहीं आता, वो टॉपिक पर्टिकुलरली टीचर तुमको समझाता है, चाहे वो फिजिक्स है, चाहे वो केमिस्ट्री है और चाहे बायोलॉजी है। तो ये कोड यूज करेंगे, अपनी पॉसिबिलिटीज को इंक्रीज करेंगे। और जो लास्ट में आपको चीजें बतानी है वो क्या, इस संडे को इस संडे को तुम्हारा Unacademy कॉम्बैट है और काफ़ी बेहतरीन होते हैं ये, है ना। इसमें आप प्रॉपर एनालाइज कर सकते हो अपनी परफॉर्मेंस को, आपकी रेटिंग कैलकुलेट कर सकते हो, किस जगह पर तुम अभी एग्जिस्ट करते हो, तुम्हारी रेटिंग क्या है, तुमको कौन सा, आ, यहाँ पर अवार्ड मिल रहा है, तुम प्राइजेस कौन से जीत रहे हो। तो ये कुछ चीज़ें तुमको यहाँ दिखाता है। क्वेश्चंस आएंगे और बहुत अच्छे क्वेश्चंस होते हैं हालांकि, है ना। तुम बाकी लोगों के साथ में कॉम्पीट कर सकते हो जो भी बेहतरीन से बेहतरीन हैं। और जैसे ही टेस्ट हो जाता है, जैसे ही टेस्ट हो जाता है तुमको उसका वीडियो सोल्यूशन भी मिलता है प्रॉपर। तो ये आप एक साथ बहुत से लोगों के साथ में कॉम्पीट कर सकते हो, तो अपनी ओरिजिनल रैंक भी पता लगाओगे। कब है? ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर को। कब है बच्चों? ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर को ग्यारह बजे से है, इलेवंथ के लिए भी, ट्वेल्थ के लिए भी, और है ना सारे लेक्चर मतलब सारी क्लासेस के लिए same. First to third rank के लिए यहाँ पर कुछ वाउचर वगैरह हैं और वन थाउजेंड के वाउचर फिफ्टी रैंक तक के लिए हैं, अमेजॉन के वाउचर, ठीक। साठ मिनट का है। बॉटनी, जूलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, ये चारों ही हैं एक, और साथ में ये सिलेबस है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये सिलेबस है तुम्हारा, है ना, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। जूलॉजी इलेवेंथ, ट्वेल्थ और थर्टींथ दिख रहा है यहां पर, ये बॉटनी के लिए है, ये बॉटनी, ये जूलॉजी। तो तीन लेक्चर्स चैप्टर्स ही आ रहे हैं, वन टू थ्री, है ना। यहाँ जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन दो हो गए, है ना, और यहाँ पर वन टू थ्री, यहाँ तीन लेक्चर। तो ऐसे केमिस्ट्री भी है, ऐसे फिजिक्स भी है। तुमको करना क्या है, बस सिस्टमेटिक आना है। और जब भी आओगे फ्री ही है, बट कभी-कभी कोड मांगता है, तो कोड मांगे तो ये वाला कोड यूज कर लेना, या फ्री टेस्ट में तुम एनरोल हो जाओगे। ATSir is the code. Possibilities को बनाकर रखनी है। आज के लेक्चर से क्या सीखा? हर साल चार से पांच क्वेश्चन रिपीट होते हैं। अगर किसी बच्चे ने नाइनटीन एट्टी एट से लेकर अभी तक के सारे क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर दिए हैं प्रॉपर सॉल्यूशन के साथ में, यही सीखा। हमें क्या करना है, इसको लास्ट में पेंडिंग नहीं डालना। हमें क्या करना है बच्चे, लास्ट में पेंडिंग नहीं डालना। हमको बस एक छोटा सा काम करना है बच्चे, हमको एक छोटा सा काम करना है। क्या, कहां गया, हम्म, हमको बच्चा एक छोटा सा काम करना है, और वो काम क्या है, आ जाओ भाई। हाँ, हमारे पास तीन हजार तीन सौ चौवालीस क्वेश्चंस हैं और इन तीन हजार तीन, अ, तीन सौ चौवालीस क्वेश्चंस में से ये previous year questions, these are what previous year questions. हमें क्या करना है, जो चैप्टर मैं करवा रहा हूं पीडीएफ तुमको टेलीग्राम पर मैंने ऑलरेडी मॉर्निंग में भेज दी है, उसमें से रेगुलर बेसिस पर चैप्टर के पीडीएफ को पढ़ेंगे, उसके क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, फिर मेरी क्लास में आके बैठेंगे, जो डाउट होगा वो पूछेंगे और चीज़ों को इसी तरह से हम लोग स्टार्ट करेंगे। क्योंकि चाहे आपकी बोर्ड की बात हो चाहे NEET की बात हो, बच्चों अभी भी सब कुछ पॉसिबल है और सब कुछ संभव है। मैंने हमेशा से बोला है ना कि अभी भी सब कुछ संभव है। करने वाले तुम बनो, करवाने वाले हम लोग हैं। थोड़ी सी मेहनत करेंगे साथ में।
कभी-कभी होता है कि टीचर से चीज़ें समझ में नहीं आ रही, थोड़ा सा टाइम दो, है ना, टीचर और एक स्टूडेंट के फॉर्म में। ये ऑनलाइन का ज़माना, ये चीज़ तो समझते हो ना, ऐसा पहले नहीं था, समझ रहे हो। बट Unacademy फ्यूचर रेडी था हमेशा से, समझ रहे हो, फ्यूचर रेडी हमेशा से था। तो आज Unacademy एक टॉप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बना हुआ इंडिया का, क्या वर्ल्ड का टॉप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म। इतनी ज़्यादा लेक्चर्स किसी भी यूट्यूब पर नहीं देखे जाते जितने Unacademy के देखे जाते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, बच्चों को एक पॉसिबिलिटी फॉर्म में चीज़ें हम लोग डिलीवर कर रहे हैं डेली बेसिस पर। हर टीचर अपने में लगा हुआ है, चाहे फेस्टिवल हो, 25 दिसंबर हो, 31 दिसंबर जनवरी हो, 31 दिसंबर हो, सब टाइम तुमको कोई ना कोई पढ़ाता हुआ मिल जाएगा। रात में 12 बजे भी जाओगे तो तुमको Unacademy के ऐप पर कोई ना कोई टीचर पढ़ाता हुआ मिल जाएगा। क्यों ऐसा? किसने कहा? रात में ही पढ़ाने को कहा क्या? एक मोटिवेशन है टीचर का बच्चे के लिए, बच्चे के लिए लगाव है, उस लगाव को समझो, पॉसिबिलिटीज बनाओ, हार्डवर्क करो, हर चीज को पॉसिबल कर सकते हैं। बच्चे दो-दो महीने के क्रैश कोर्स में सेलेक्ट करते हैं, तुम्हारे पास तो फिर भी पूरा जो है जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, 4 महीने हैं। और ये मैं बोल रहा हूं थोड़ा सा पोस्टपोन होगा, बट उसके चक्कर में नहीं पड़ेंगे। 4 महीने मोर देन सफिशिएंट है किसी भी चीज को बेहतर तरीके से करने के लिए। थोड़ा सा लगकर करते हैं, मजा आएगा ना, थोड़ा सा लगकर करते हैं और सबको संभव बनाते हैं, ठीक है। 9 बजे मिलूंगा तुमको। ये जो, अ, संभव सीरीज है इसके बारे में कुछ पू-, पूरी डिस्क्रिप्शन के साथ में कि हम क्या करने वाले हैं, कोर्स की स्टार्ट डेट कब है, कोर्स किस दिन एंड होगा, उस ड्यूरेशन में हमारी क्लासेस कब कब हैं, स्पेशली मैं बायोलॉजी में क्या क्या कराने वाला हूं। नाइन ओ क्लॉक मिलते हैं बच्चों, बाय। और 9 बजे चुपचाप चले आना, है ना, 9 बजे चुपचाप चले आना। अभी के लिए बाय बाय, अभी के लिए बच्चों बाय बाय बाय।